हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे और साथ ही बहुत अच्छे से आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो अभी आप लोग रीजनिंग की क्लास करके आए हैं, जस्ट पंद्रह मिनट पहले आप लोगों की रीजनिंग की क्लास खत्म हुई है। और दोस्त मैं मानता हूं कि बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल हो जाता है, लेकिन लास्ट मोमेंट पे इतना हेक्टिक तो हम लोगों को झेलना होगा। शाम को आप लोगों के कंप्यूटर की भी क्लास है दोस्त, अगर हम भी चाहते तो हम भी रेस्ट ले सकते थे, लेकिन हमारे लिए भी उतना ही हेक्टिक चीज़ें होती हैं जितना आप लोगों के लिए हेक्टिक होती हैं। दूसरी तरफ मैच भी है, तो मैच का रुझान थोड़ा सा कम करके बीच बीच में आप लोग बस स्कोर को देख लो। खैर आज इंडिया जो है वो अच्छी स्थिति में नहीं है, बाईस ओवर हैं और लगभग रन जो है वो अभी जो मैं सौ रन छोड़ के आया हूँ, सौ के करीब छोड़ के आया हूँ और तीन विकेट गिर चुके हैं, तो इंडिया भी सही स्थिति में नहीं है। लेकिन जब हम क्लास को ख़त्म कर रहे होंगे तो एक बेहतरीन स्कोर आप लोगों को देखने को मिलेगा और जीतना तो खैर हमें है ही, है ना। चलिए भाई, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सभी को राधे राधे, सभी को दोस्त जय हिंद, जय हिंद। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। आज का टॉपिक जो है आप लोगों के सामने है, कौन सा है भाई? अच्छा, दो जगह टाइम एंड वर्क आ रहा है, तो कल यहाँ देखेंगे बेटा, यहाँ कल हम परसेंटेज को लेके आ जाएंगे। कल का टॉपिक जो रहेगा वो परसेंटेज, परसेंटेज महोदय यहाँ आ जाएंगे कल, क्योंकि इसको इस चैप्टर को हम लोग कर चुके हैं। आज जो हम करने वाले हैं वो इस चैप्टर को करने वाले हैं। कहाँ तक हम पहुंचेंगे वो देखेंगे, टाइम बताएगा। Ratio and Proportion को आज हम लोग देखने वाले हैं। तीन घंटे की लगभग लगभग क्लास होगी, ठीक है, तीन घंटे की लगभग लगभग क्लास होगी मेरे दोस्त। बहुत बढ़िया, हाँ क्लास लेना जरूरी है। <laughs> चलिए शुरुआत करें भाई, एक बार जल्दी से दिल से स्वागत करेंगे, थम्स अप करेंगे कि हाँ हम लोग तैयार हैं। बस अब आप शुरुआत कर दो, जल्दी से शुरुआत कर दो बेटा। आ, और अब मैं स्क्रीन को चेंज करा दूंगा दोस्त, कमेंट में आपके बिल्कुल भी नहीं पढ़ूंगा क्योंकि चीज़ें बहुत सारी होती हैं और मैं नहीं चाहता कि मेरा या आपका दोनों में से किसी का भी समय जो है वो वेस्ट हो। तो आप लोग जिस काम में लगे हुए हैं लगे रहिएगा, कैरी ऑन बहुत अच्छे से करिएगा, लेकिन जिसको पढ़ना है वो अच्छे से पढ़िएगा भी, ठीक है भाई। लाइक, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने क्लास को लाइक भी नहीं किया है, तो जल्दी से वो काम निपटा दीजिए लाइक वाला, और फिर हम शुरुआत करते हैं। आज के क्लास का पहला क्वेश्चन आपकी सेवा में हाजिर है। पहले क्वेश्चन को देख के निष्कर्ष मत निकालिएगा कि क्वेश्चन सारे आसान होंगे, हर एक टाइप का क्वेश्चन कहा है ना पूरा रिवाइज कराऊंगा, तो आसान चीजों का भी रिवीजन होगा, थोड़ा सा कैलकुलेटिव चीजों का भी रिवीजन होगा, लेकिन Ratio के अंदर बात करूं तो Ratio के अंदर नब्बे परसेंट चीजें जो होती हैं, पचानवे परसेंट चीजें जो होती हैं वो आसान ही होती हैं, ठीक है भाई। चलिए बहुत बढ़िया।
चलिए लेवल बढ़ाएं, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आप लोगों की यही बातें जो है मतलब बहुत प्यारी लगती हैं आप लोगों की यही बातें। उसने कहा है एबीसी का Ratio बताइए। ए और बी का Ratio कितना दे रखा है, ग्यारह सात, और बी और सी का Ratio कितना दे रखा है, पांच और उन्नीस दे रखा है। तो आप लोगों को बता रखा है पड़ोसी कौन है, सात है, और पड़ोसी कौन है, पांच है। ग्यारह पंजे पचपन हो जाएगा, सात पंजे पैंतीस हो जाएगा, और उन्नीस सत्ते पूरी दुनिया जानती है एक सौ तैंतीस हो जाएगा। क्वेश्चन का जवाब पचपन पैंतीस एक सौ तैंतीस, option number A. Question number two का क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? अब भी पूछे जाते हैं, कभी ये कहने लगो जी ये क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, अब भी पूछे जाते हैं। हर किसी को पैट के से कंपेयर ना किया जाए। पैट का पैट का जो पेपर था वो एक डरावना पल मान के भूल जाओ कि वो हमारे जीवन में एक डरावना पल आया था कुछ समय के लिए, उसे भूल जाते हैं, आगे ऐसा पेपर नहीं आएगा, ये सोच के हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है भाई? अगर मैं ए और बी का Ratio आप लोगों से पूछूं तो क्या दिया हुआ है, तीन चार दिया हुआ है। और अगर बी और सी का Ratio आप लोगों से पूछूं तो एक पांच दिया हुआ है। पड़ोसी चार है और पड़ोसी मेरे दोस्त एक है, तो आप कहेंगे ए की वैल्यू तीन आ जाएगी, बी की वैल्यू चार आ जाएगी और सी की वैल्यू जो है वो बीस आ जाएगी। अब क्वेश्चन ने पूछा क्या है, क्वेश्चन ने कहा है ए और सी का Ratio क्या होगा, तो सवाल का जवाब तीन Ratio बीस हो जाएगा। क्या होगा मेरे दोस्त, तीन Ratio बीस हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शुरुआत में दो क्वेश्चन मैंने आप लोगों के सामने वैसे रखे जब वो एबीसी का Ratio पूछ रहा होता है या एबीसीडी का Ratio पूछ रहा होता है। सर डिफिकल्ट सवाल दो भाई, आएंगे जो भी सवाल है वो इसी के अंदर है। शुरुआत से ही डिफिकल्ट कराना स्टार्ट कर दूं, आप थोड़ा सा पेशेंस रखा करो, है ना। चलिए x और y की वैल्यू फोर Ratio फाइव दी हुई है, तो उसने पूछा है eight x minus six y, उसने पूछा है मेरे दोस्त eight x minus six y upon में क्या है nine x minus seven y. तो अगर आप यहां से देखें तो मेरे साथी x की जगह फोर पुट करिए और y की जगह फाइव पुट कर दीजिए। x की जगह फोर पुट करोगे तो आठ चौक बत्तीस होगा, y की जगह फाइव तो छह पंजे तीस हो जाएगा, x की जगह फोर तो नौ चौक छत्तीस होगा, माइनस नौ चौक छत्तीस होगा, माइनस y की जगह फाइव तो सात पंजे पैंतीस होगा। तो आप यहां से कह सकते हैं दो बटे एक आपका जवाब हो जाएगा। Option number A is the correct answer. भाई पोल की व्यवस्था करियो।
आते हैं क्या लगाने पोल? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर फोर, उचित इनाम का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जो क्वेश्चन आपको उचित इनाम दिलाएगा। रोहित सर अच्छा खेल रहे हैं, अच्छा खेलेंगे ही भाई, अच्छा खेलें, इंडिया वाले हैं ना, इंडिया वाले तो भाई अच्छा ही खेलते हैं, उनसे सीखने की जरूरत है। पिछले कुछ टाइम फ्लॉप फ्लॉप रहने के बाद अब जबरदस्त वापसी। चला जा मेरे दोस्त, नहीं जाएगा, चल ऊपर चल। बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। पोल मत लगाना, छोड़ दिया भाई, हटा दो पोल को, हम तो आपकी आज्ञा के मालिक, आप मतलब आपकी आज्ञा के अनुसार चलने वाले, हटा दो भाई पोल को, जब बच्चे मना कर रहे हैं छोड़ो, छोड़ दिए हमने वो रास्ते। हाँ, A ratio B, A ratio B आप लोगों को दिया हुआ है मेरे दोस्त, कितना दिया हुआ है तो आप कहेंगे फोर रेशो सेवन दिया हुआ है। वो आपसे पूछ रहा है भाई साहब three A plus two B, तो ए की जगह रखिए फोर, तो ए की जगह जब फोर रखोगे तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह, और बी की जगह रख दीजिए रूट सेवन, ऊपर तो बारह प्लस रूट सात होगा, ए की जगह फोर रखिए चार दूनी आठ होगा, और बी की जगह रूट सेवन। अब आप लोगों को मैंने बताया होगा कि कभी भी डिनोमिनेटर में रूट रहता है तो हमेशा उसका रेशनलाइजेशन करना होता है, हमेशा उसका परिमेयकरण करना होता है। तो आठ प्लस रूट सात से ऊपर गुणा कर दीजिए, परिमेयकरण मतलब साइन चेंज करके ऊपर नीचे गुणा भाग कर दो। अब मेरे दोस्त मेरे साथ साथ सॉल्व करना एक बार, बारह की गुणा आठ में बारह अट्ठे छियानवे प्लस बारह की गुणा रूट सात में बारह रूट सात होगा, आठ की गुणा रूट सात में आठ रूट सात होगा, और यहां पे देखेंगे रूट सात की रूट सात में सात हो जाएगा। नीचे देखोगे a माइनस बी की गुणा a प्लस बी में करोगे तो ए स्क्वायर यानी एट का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी कि रूट सेवन का स्क्वायर हो जाएगा। A माइनस बी की गुणा a प्लस बी में करते हैं तो वो A square minus B square आ जाता है। ठीक है भाई, अगर यहां से देखा जाए तो छियानवे और सात कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे 103 हो जाएगा, और बारह और आठ कितना हो जाएगा बीस रूट सात हो जाएगा। अगर यहां से देखोगे तो ये चौसठ होगा और चौसठ में से सात जाएंगे तो कितना बचेगा सत्तावन बच जाएगा। तो 103 प्लस बीस रूट सात अपॉन सत्तावन यानी कि ऑप्शन नंबर डी बढ़िया क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर डी यानी कि बढ़िया क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, रूट में क्यों हुआ सर? <laughs> रूट मेरे दोस्त दिया हुआ है, दोस्त मेरे रूट दिया हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, शानदार जानदार क्वेश्चन, लेवल वाले दोस्त मेरे आए, क्वेश्चन का सॉल्व करें और आंसर दें कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है।
चलिए सर मजा नहीं आ रहा, आएगा थोड़ी देर में आएगा मजा, है ना। मजे का प्रबंध रखा है, दस बारह क्वेश्चन के बाद जो है वो मजे का प्रबंध रखा है। क्वेश्चन के साथ साथ जो है मैं भी दो चार ठुमके लगाऊंगा, ठीक है, टेंशन मत लो, मजे का पूरा प्रबंध है। आ जाओ। क्वेश्चन ने कहा है एबीसी ऐसी धनात्मक संख्याएं हैं कि A square plus B square ratio B square plus C square ratio C square plus A square, ये आप लोगों को दिया हुआ है। तो आपसे रेशो में ही चीजें पूछी गई हैं। मैंने आप लोगों को बताया होगा जब ये क्वेश्चन कराए होंगे कि पहले सबसे पहले इन चीजों को जोड़ना होता है। तो एक बार जोड़िए, लेफ्ट हैंड साइड जोड़ेंगे, ए स्क्वायर ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर हो जाएगा। बी स्क्वायर बी स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू बी स्क्वायर हो जाएगा, और C square C square two C square हो जाएगा। जब राइट हैंड साइड जोड़ेंगे तो चार और एक पांच, पांच और पांच दस को जीरो हासिल एक, तीन और एक चार, छह और चार दस और चार चौदह हो जाएगा। दो से काटेंगे कितनी बार कटेगा, सत्तर बार कटेगा। कितने बच्चों को यह बात समझ में आ चुकी है कि A square plus B square plus C square की वैल्यू सत्तर है, ठीक है। अब देखना देखना ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, मैं क्या कहना यहां से चाह रहा हूं। अगर मैं आपसे A square plus B square की वैल्यू पूछूं तो वो चौंतीस दे रखी है, यानी इसकी वैल्यू चौंतीस है, उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, सी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, सत्तर में से चौंतीस घटा दो, सत्तर में से चौंतीस घटाओगे तो कितना आएगा, दस में से छह चार जाएगा छह आएगा, और पांच छह में से तीन जाएगा तीन आएगा। स्क्वायर हटाओ, स्क्वायर रूट लगा दो, क्या सी की वैल्यू जो है वो छह आ चुकी है। बहुत शानदार। अब आप देखोगे B square plus C square की वैल्यू इकसठ दी हुई है, B square plus C square की वैल्यू इकसठ है, उधर जाएगी माइनस हो जाएगी, तो ए स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, सत्तर माइनस इकसठ हो जाएगी, यानी वो वैल्यू नौ निकल के आएगी, अंडर रूट निकालो तीन आ जाएगा, ठीक है। स्क्वायर हटाओगे तो अंडर रूट लगेगा ना। अब देखिए C square plus A square की वैल्यू 45 है, C square plus A square की वैल्यू 45 है, उधर जाके माइनस होगी तो इधर बी स्क्वायर बचेगा। 70 में से 45 घटाओगे तो कितना आएगा, 25 आएगा। इधर से स्क्वायर हटाओगे, इधर स्क्वायर रूट लगाओगे तो ये कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। कोई दिक्कत समस्या तो आप कहेंगे बिल्कुल भी नहीं है। अब देखना मेरे दोस्त, उसने कहा है ए प्लस बी, यानी दोनों को जोड़ा तो कितना आया, आठ आ गया। आगे बढ़ो, b plus सी यानी कि पांच और छह को जोड़ा तो कितना आ गया, ग्यारह आ गया। आगे बढ़ो, c plus ए यानी कि छह और तीन कितना आ गया, नौ आ गया। आंसर कितना आएगा, आठ ग्यारह नौ। ऑप्शन कौन सा आएगा, ए आएगा। बताओ भाई कोई समस्या है तो बताओ।
बेहतरीन क्वेश्चन मैं इसे कहूंगा, आठ ग्यारह नौ इज द करेक्ट आंसर. ठीक है भाई, चलिए बहुत शानदार। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह आप लोगों की सेवा में हाजिर है। फटाफट मुझे बताइएगा क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। है KL Rahul out, Rahul out, चलो राहुल से मतलब नहीं है। <laughs> राहुल से मतलब नहीं है, इंडिया के जीतने से मतलब है। <laughs> दो संख्याएं ए और बी का अनुपात तेरह और सत्रह है। मेरे दोस्त सुन लेना थोड़ा ध्यान से, ए और बी का अनुपात जो दिया है तेरह और सत्रह दिया है। बहुत शानदार बात। ए में पंद्रह परसेंट की वृद्धि कर दी और बी में तीस परसेंट की वृद्धि कर दी, तो ए का बी से नया अनुपात, अगर इसमें पंद्रह परसेंट की वृद्धि करी है तो क्या अब ये वैल्यू एक सौ पंद्रह परसेंट बन गई होगी, और अगर इसमें तीस परसेंट की वृद्धि करी है तो क्या ये वैल्यू एक सौ तीस परसेंट बन गई होगी, हाँ या ना? तो आप कहेंगे बिल्कुल। तो आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे क्या पूछ रहा है, वो इनका Ratio पूछना चाह रहा है, वो Ratio पूछना चाह रहा है भाई, परसेंटेज से परसेंटेज हटाओ। अब यहां ध्यान से सुनो, पांच से काटो तेईस बार कटेगा और पांच से काटो तो पांच दूनी दस, पांच छंग तीस होगा, तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा और तेईस बटे चौंतीस इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। सत्रह दूनी चौंतीस होता है। तो मेरे दोस्त जवाब क्या आएगा, तेईस बटे चौंतीस, option number C, option number C. ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में हाजिर है। इस क्वेश्चन का जवाब देने वाले को उचित इनाम दिया जाएगा, आप लोग भी जानते हैं। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। सर थोड़ा बड़ा बड़ा लिखो। अच्छा ठीक है भाई, अब की बार देखेंगे बड़ा कैसे ना लिखा जाए। गुरुजी गरीबों की भी प्रणाम ले लो। हाँ बात तो सही है, क्योंकि यहाँ लिख के आ रहा है कि मैं गरीब हूँ, उसकी धन दौलत सारी लिख के आ रही है दोस्त मेरे, तो मुझे तो सबका पता है गरीब और अमीरों का। भाई कैसी कैसी दिमाग में सोच रखते हो मेरे दोस्त, हरकतें ऐसी ही यहाँ करते हो या हर जगह ही ऐसी हरकतें कर रहे हो, एक बार बताना जरूर। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है कि दो संख्याएं ऐसी हैं कि उनके अंतर, उनके योग तथा उनके गुणनफल का अनुपात, उनके अंतर, उनके योग और उनके गुणनफल का अनुपात ये दिया हुआ है, तो उन संख्याओं का गुणनफल क्या होगा? तो गुणनफल जो होगा वो 24 का ही कोई मल्टीपल होगा, तो ना तो ये आंसर होगा 24 का, ना ये आंसर होगा, या तो ये आंसर होगा या ये आंसर होगा। बात क्लियर है?
अगर मैं आपसे कहूं ऐसी दो वैल्यू बता दो जिनको घटा के तो एक आ जाए और उनको जोड़ के सात आ जाए, तो आप कहेंगे बहुत सुंदर सी दो वैल्यू हैं चार और तीन। ठीक है, घटा के कितना आएगा? एक आएगा, जोड़ के कितना आएगा? सात आएगा। लेकिन अगर गुणा करता हूं तो बारह आएगा, उसने कितना दिया है? चौबीस दिया है। क्या बारह की वैल्यू चौबीस है तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? दो हो जाएगी। अगर एक की वैल्यू दो हो चुकी है तो इस वैल्यू को क्या माना था? एक की वैल्यू तो दो आ चुकी है, सात की वैल्यू चौदह आ चुकी है और चौबीस की वैल्यू अड़तालीस आ चुकी है। यानी वो संख्याएं जो आपने मानी है उनका अंतर जो आएगा वो दो आएगा, उनका योग जो आएगा वो चौदह आएगा और उनका गुणनफल जो आएगा वो अड़तालीस आएगा। और क्वेश्चन ने पूछा है उनका गुणनफल क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर आठ। बताइए क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? ये कहना चाह रहा है कि तीन संख्याओं का अनुपात ये है, और आप अच्छे से जानते हो ये अनुपात हमें बिल्कुल पसंद नहीं है, और जो चीज हमें पसंद नहीं है उसे हम हटा देते हैं। हटाने का तरीका क्या है? चार नौ बारह से कटने वाली संख्या छत्तीस होती है। जब भी रेशो फ्रैक्शन में दिया हुआ हो आप एलसीएम से गुणा कर लो। आप एलसीएम से मेरे दोस्त गुणा कर लोगे तो यहां जो आएगा वो नौ आएगा, यहां जो आएगा वो बीस आएगा, यहां जो आएगा वो इक्कीस आएगा। जो मतलब इस रेशो का था वही मतलब इस रेशो का रहने वाला है। ये बात तो समझ में आ गई भाई, जो मतलब इस रेशो का था, बस पसंद ही नहीं है ये चीज, ठीक है। जो रेशो इस मतलब का था, जो रेशो इसका था, वही मतलब इस बात का है, ठीक है भाई। उसने कहा है सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के बीच अंतर, तो दोनों के बीच अंतर कितने का है? 21 में से 9 जाएगा तो 12 का अंतर है। उसने कहा है दोनों के बीच 180 का अंतर है, तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा? 12 भाग में आएगा, 12 एकम 12, 12 पंजे 60, क्या एक बराबर 15 हो जाएगा? तो उसने कहा है तीनों संख्याओं का योगफल क्या होगा? तो मेरे दोस्त 21 और 20, 41 और 9, 50 की वैल्यू वो पूछना चाह रहा है, या तीनों संख्याओं का योग पूछना चाह रहा है, तो वो 50 की वैल्यू आपसे पूछना चाह रहा है। तो एक बराबर 15 तो 50 बराबर कितना हो जाएगा? तो मेरे साथी आंसर जो है वो 750 हो जाएगा। क्या होगा आंसर जो है वो 750 हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर 9।
क्वेश्चन नंबर नौ फटाफट बताएंगे। क्वेश्चन नंबर नौ आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि 18,144 को तीन व्यक्तियों में हमें बांटना है, तीन रेशो पांच रेशो आठ में। 18,144 को तीन रेशो पांच रेशो आठ में हमें डिवाइड करना है। ठीक है भाई। अच्छा, मैं अपने हिसाब से देखूं तो मेरे हिसाब से कितनी राशि बटी है? तीन और पांच आठ और आठ सोलह रुपए बाटी है। और बांटनी कितनी है तो आप कहेंगे 18,144 बांटनी है। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? सोलह एकम सोलह, दो बचेंगे, सोलह एकम सोलह, पांच बचेंगे, सोलह तिया अड़तालीस, छह बचेंगे, सोलह चौका चौसठ। क्या एक पार्ट की वैल्यू ग्यारह सौ चौंतीस हो जाएगी? ग्यारह सौ चौंतीस हो जाएगी मेरे दोस्त। अब क्वेश्चन ने कहा है कि बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितनी अधिक है। बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितनी अधिक है। बी को प्राप्त धनराशि ए की तुलना में कितनी अधिक है। तो क्या वो दो पार्ट की वैल्यू पूछना चाह रहा है? भाई इसकी राशि तीन थी, इसकी राशि पांच है, कितनी अधिक है? तो आप कहेंगे दो अधिक है। तो अगर एक बराबर इतना तो दो बराबर कितना? दो बराबर आंसर के आएगा, यानी बाईस सौ अड़सठ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस बताइए। क्वेश्चन नंबर दस आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? यदि x रुपए की एक राशि को ए, बी और सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए और बी के हिस्सों का अनुपात, मेरे दोस्त ए और बी के हिस्सों का अनुपात क्या दिया हुआ है? सात बारह दिया हुआ है। और बी और सी के हिस्सों का अनुपात जो है वो आठ पांच आप लोगों को दिया हुआ है। पड़ोसी कोण बारह है, पड़ोसी कोण आठ है। लेकिन एक छोटी सी चीज देखोगे क्या, जिन निगाहों से मैं देख रहा हूं निगाहों से आपको भी देखना होगा। चार से अगर मैं काटूं तो तीनों जगह वैल्यू कट रही है, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार तिया बारह। अगर एक ही संख्या से तीनों जगह वैल्यू कट रही है तो आप काट सकते हैं। ठीक है भैया, यानी कि ए की वैल्यू अब कितनी आएगी? चौदह, यहां ए की वैल्यू कितनी आएगी? चौबीस, और यहां सी की वैल्यू कितनी आएगी? पंद्रह। अगर आप नहीं काटेंगे तो भी आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा।
अब उसने कहा क्या है? उसने कहा है यदि ए और सी के हिस्सों में 219 का अंतर है तो मेरे दोस्त दोनों में अंतर कितने का आ रहा है? एक का। उसने कितने का कहा है? 219 का कहा है, यानी एक पार्ट की वैल्यू आपके सामने आ चुकी है। तो उसने कहा x का मान कितना है? X मतलब वो टोटल राशि जो बांट रहा था, यानी वो टोटल राशि आपसे पूछना चाह रहा है। तो टोटल राशि कितनी है? 14 और 24 38, 38 और 5 43 और 10 तिरपन की वैल्यू वो आपसे पूछना चाह रहा है। तो अगर एक बराबर उनतीस, एक बराबर दो सौ उन्नीस, तो तिरपन बराबर कितना? तो इकाई के अंक से आप लोग कर सकते हैं, नौ तिया सत्ताईस, पीछे सात आएगा। एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें पीछे सात आ रहा है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई गलती से बांटने वाले बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, गलती से बांटने वाले बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाँ चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। टेस्ट में क्या पूछा जाता है क्या नहीं पूछा जाता उसे अब छोड़ दीजिए। अब वो समय गया जहां इस पर विलाप करने की जरूरत थी। अब जैसा पेपर पूछा जाएगा, जैसा पेपर पूछा जाएगा वैसा क्वेश्चन बच्चे मैं आप लोगों के सामने ला रहा हूं। और फिर भी, फिर भी मैं आप लोगों से कह दूं कि मेरे दोस्त ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर को बेस मानते हुए क्वेश्चंस को मैं करा रहा हूं, चाहे वो 2012 का पेपर हो, चाहे वो 2017 का पेपर हो, चाहे वो 2020 का पेपर हो, उन चीजों को ध्यान में रखते हुए ही मैंने ये क्वेश्चन डिजाइन किए हैं। आज के इस 2023 में पेपर का पैटर्न कैसा रहा है वो क्वेश्चंस भी मैंने ऐड किए हैं। ठीक है, अब फटाफट मुझे बताइए कि क्वेश्चन का जवाब क्या होगा। देखिए बहुत बढ़िया, देखिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। हम्म, तैतालीस सौ साठ रुपए की राशि को एबीसीडी में तीन चार पांच के अनुपात में बांटा जाना था। अच्छा एक बात मुझे बताइए, किस रेशो में बांटा जाना था? तीन चार पांच छह के अनुपात में बांटा जाना था, तीन चार पांच आठ के अनुपात में बांटा जाना था। मेरे हिसाब से कितनी राशि बट रही है? तीन और चार सात, सात पांच बारह, बारह और आठ बीस रुपए राशि बट रही है। और बाटी कितनी है? तैतालीस सौ साठ रुपए बाटी है। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे एक पार्ट की वैल्यू 218 हो जाएगी। अगर एक पार्ट की वैल्यू 218 हो चुकी है तो तीन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छह सौ चौवन रुपए इसे मिले होंगे।
एक की वैल्यू 218 है तो चार की वैल्यू चार दूनी आठ, आठ सौ बहत्तर इसे मिले होंगे। एक पार्ट की वैल्यू 218 तो पांच दूनी दस, एक हजार नब्बे रुपए इसे मिले होंगे। और एक पार्ट की वैल्यू 218 तो आठ पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1744 इसे मिले होंगे। देखो आठ अट्टे चौसठ को चार हासिल छह, आठ एकम आठ छह चौदह चार हासिल एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह। यानी अगर ये राशि इस रेशो में बट रही होती, अगर ये राशि इस रेशो में बट रही होती तो सबके सामने, सबको मिलने वाली राशि आपके सामने है, ठीक है। लेकिन उसने क्या लोचा कर दिया कि गलती से राशि इस रे, रेशो में बांट दी। कौन से रेशो में बांट दी? एक बटे तीन, एक बटे चार, एक बटे पांच, एक बटे आठ। क्या आपको ये रेशो पसंद है? आप कहेंगे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो चार और आठ का एलसीएम आठ, आठ पंजे चालीस दिया, एक सौ बीस की आप गुणा यहां कर लो, एक सौ बीस की गुणा यहां कर लो, एक सौ बीस की गुणा यहां कर लो, एक सौ बीस की गुणा यहां कर लो। यानी कि जब आप रेशो निकालोगे तो 40 यहां आएगा, जब आप रेशो निकालोगे तो 30 यहां आएगा, जब आप रेशो निकालोगे तो 24 यहां आएगा, और जब आप रेशो निकालोगे तो 15 यहां आएगा। यानी दूसरा जो रेशो दिया है वो ये दिया है। इसका मतलब दूसरे रेशो के हिसाब से आप कितनी राशि बांट रहे हैं तो सबको जोड़ दो, 40 और 30 70, 24 चौरानवे, चौरानवे और 5 निन्यानवे और 10 एक सौ नौ रुपए बांट रहे हो। उसने कितनी बांटी है? 4360 बांटी है। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एक सौ नौ चौक चार सौ छत्तीस। क्या एक हिस्सा 40 के बराबर आएगा? आएगा या नहीं? अगर एक हिस्सा 40 के बराबर आएगा तो 40 हिस्से क्या 1600 के बराबर आएंगे? एक हिस्सा 40 के बराबर तो 30 हिस्से क्या 1200 के बराबर आएंगे? एक हिस्सा 40 के बराबर तो 24 हिस्से 960 के बराबर आएंगे। एक हिस्सा 40 के बराबर तो 15 हिस्से 600 के बराबर आ जाएंगे। क्या ये बात क्लियर है? अब आप ऑप्शन को छांट लो, अब आप ऑप्शन को छांट लो। उसने कहा है सी 130 रुपए कम पाता है, तो भैया सी जो है 130 रुपए कम, सी को अब 960 मिल रहे हैं, पहले 1090, तो कितने रुपए कम है? 90 में से 60 गया 30, 130 रुपए बिल्कुल सही। सी पहले 1090 पाता था, अब 960 रुपए पाता है, तो कितने रुपए कम हो गए मेरे दोस्त? 130 रुपए कम हो गए। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? क्या इसका और भी कोई तरीका है? भैया कोई तरीका नहीं है, ऐसे ही हम लोगों को क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, आज के टाइम का ट्रेंडिंग का क्वेश्चन है, पूछा जाता है, एक बार सही रेशो दिया हुआ होगा और एक बार गलत रेशो दिया होगा और आपसे पूछेगा भाई साहब किसको फायदा किसको नुकसान होगा। ठीक है।
चलिए बहुत शानदार। बी ऑप्शन भी देखो, देख लेते हैं। डी जो है 1144 ज्यादा प्राप्त करता है, देखना भाई डी को पहले कितने मिले 1744, और इसमें 1144 अगर मैं जोड़ दूंगा तो क्या वो 4300, भाई डी को कहाँ ज्यादा मिल रहा है, डी को तो 600 रुपये मिल रहे हैं, यहाँ 1744 मिल रहे हैं, तो ज्यादा थोड़ी ना है, तो बी ऑप्शन तो नहीं होगा। बी रिसीव्ड 318 कम, बी को 318, इससे यहाँ 872 मिल रहे हैं, यहाँ 1200 मिल रहे हैं, तो क्या कम थोड़ी ना मिल रहे हैं, ज्यादा मिल रहे हैं, तो कम थोड़ी वाला ऑप्शन हो जाएगा। डी वाला देख लो, ए रिसीव्ड 956, 956 कम, यहां लेस लिखा होगा, तब आंसर गलत होगा, तब आंसर गलत होगा क्योंकि यहां ज्यादा मिल रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर डी भी इसका जवाब नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़े, बहुत शानदार, बहुत शानदार। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई साहब, मैं पहले कुछ बात कर लेता हूं। आज के टाइम में क्वेश्चन पूछा जाने वाला वो आपको दो वैल्यू देगा और आपसे पूछेगा भैया पहले इसका मीन प्रोपोर्शनल बताओ। दो वैल्यू देके आप लोगों से मध्यानुपात पूछेगा, तो मेरे दोस्त आप क्या कर देना, दोनों वैल्यू की गुणा करके वर्गमूल निकाल देना, ये होता है इसका मध्यानुपात। वो आपसे पूछेगा इसका थर्ड प्रोपोर्शनल बताओ, यानी कि इसका तृतीयानुपात बताओ। तो मेरे दोस्त जब भी दो वैल्यू का थर्ड प्रोपोर्शनल आपसे पूछा जाए तो बाद वाली वैल्यू का वर्ग करना और पहली वाली वैल्यू से भाग कर देना, ये होता है इसका थर्ड प्रोपोर्शनल। ठीक है, अगर आप लोगों को तीन वैल्यूज देगा ए बी और सी, तो यहां से वो एक तो फर्स्ट प्रोपोर्शनल आपसे पूछ सकता है, प्रथमानुपात आपसे पूछ सकता है। जब प्रथमा पूछे तो पहले दो की गुणा करना और बाद के से भाग कर देना। एक आपसे लास्ट पूछ सकता है, फोर्थ प्रोपोर्शनल पूछ सकता है। जब आपसे लास्ट पूछे तो लास्ट के दो की गुणा करना और पहले से भाग कर देना। ये चार चीज वो आप लोगों से पूछ सकता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो मेरे दोस्त इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़िए और मुझे जवाब दीजिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, फटाफट बताइए। चलिए चला दो। बयालीस तीस चौदह का फोर्थ प्रोपोर्शनल कैसे निकालेंगे, बाद के दो की गुणा पहले से भाग। क्वेश्चन का जवाब दो, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। देखिए तीन प्लस रूट पांच और दोनों का मध्यानुपात निकालना है, तो दोनों का गुणनफल फिर वर्गमूल, यही मध्यानुपात होता है। लेकिन मेरे दोस्त अगर आप इसे देखो तो ये लिखा हुआ है पंद्रह माइनस एक सौ पच्चीस का वर्गमूल होता है पांच रूट पांच। कैसे?
ये पंद्रह है, माइनस रूट के अंदर 125 को क्या लिख सकता हूं, 25 पंजे 125 लिख सकता हूं। 25 का वर्गमूल पांच होता है, इसका कोई जोड़ा नहीं बना, ये अंदर ही रहेगा। तो मेरे दोस्त अगर मैं यहां से देखूं थ्री प्लस रूट फाइव हो जाएगी एक संख्या। अगर इन दोनों में से पांच कॉमन ले लेता हूं तो यहां तीन बचेगा और यहां रूट पांच बचेगा। ठीक है, इस पांच को आगे ले आता हूं, दोनों संख्याओं की गुणा करके वर्गमूल निकाल दूंगा तो यही इसका मध्यानुपात हो जाएगा। तो आपने कहा मेरे साथी ये पांच रहेगा, a प्लस बी और a माइनस बी की गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर नौ होगा, माइनस बी स्क्वायर यानी रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाएगा। ठीक है भाई, अगर मैं यहां से देखूं ये पांच हो जाएगा, नौ में से पांच जाएगा तो चार होगा, चार का वर्गमूल कितना होगा, दो हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर पांच होगा। क्वेश्चन का जवाब ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा। क्या हो जाएगा क्वेश्चन का जवाब? ऑप्शन नंबर फोर्थ इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह आप लोगों के सामने है। ये एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों को दिया हुआ है, चतुर्थ अनुपात वो आपसे पूछना चाह रहा है। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। दोनों संख्याओं की गुणा, बेटा देखो ना, दोनों संख्याओं की गुणा करो और उसका वर्गमूल निकाल दो। रूट 125 को क्या लिख सकता हूं, 25 गुणा पांच, 25 का वर्गमूल पांच होता है, ये अंदर ही रहेगा। अगर मैं यहां देखूं कि इन दोनों का मुझे वर्गमूल, इन दोनों की गुणा करके वर्गमूल निकालना है क्योंकि मध्यानुपात निकालना है, तो आप देखेंगे ये तो तीन प्लस रूट पाँच है, इसमें से पाँच कॉमन ले लूंगा तो यहाँ तीन बचेगा, माइनस पाँच बाहर जा चुका है तो रूट पाँच बच जाएगा, जो कॉमन लिया था वो बाहर आ गया है। ए प्लस बी की गुणा ए माइनस बी में करूंगा तो A square minus B square होता है, तीन का स्क्वायर नौ होगा, माइनस रूट पाँच का स्क्वायर पाँच होगा, नौ में से पांच गया चार, चार का वर्गमूल दो होता है, ये जोड़ा नहीं बनाएगा, ये अंदर ही रहेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए फटाफट, बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। <laughs> चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन।
क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि वो तीन संख्याएं आप लोगों को दी हुई है, इसका चतुर्थ समानुपात आप लोगों से पूछा है, यानी कि फोर्थ प्रोपोर्शनल आपसे पूछा है। तो चतुर्थ अनुपात यानी लास्ट वाला, लास्ट वाला कैसे निकालते हैं? लास्ट के दो की गुणा, लास्ट के दो की गुणा और पहले से भाग कर देते हैं। अगर इससे भाग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, a माइनस बी यानी x square minus y square और x square plus y square लिख सकता हूं। देखो ना, इसको क्या लिख सकता हूं, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकता हूं। तो a square minus b square का फॉर्मूला ए माइनस बी ये लिख दिया और ए प्लस बी ये लिख दिया। ठीक है भाई, अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझना। यहां आपने x प्लस वाई लिख दिया, यहां आपने x माइनस वाई लिख दिया। अगर मैं यहां देखूं तो इसे x माइनस वाई लिख सकता हूं और एक x प्लस वाई लिख सकता हूं। ठीक है, और नीचे क्या है, x square plus y square ये वाला है। ठीक है भाई, x माइनस वाई से x माइनस वाई कट गया, x प्लस वाई से x प्लस वाई कट गया, तो ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस की पावर हो जाएगी, तो ये हो जाएगा x square plus y square की पावर माइनस वन है। अगर ये ये भी करेक्ट आंसर था कि अगर वो one upon x square plus y square बोल देता ये भी करेक्ट था, या इस फॉर्मेट में दे दे ये भी करेक्ट है। तो उसने जो आंसर दिया है वो इस फॉर्मेट में दिया है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। जब भी आप लोगों से इस क्वेश्चन पे जाना से पहले एक चीज समझना, जब भी आप लोगों को चार वैल्यूज दी गई हो, जब भी आप लोगों को चार वैल्यूज दी गई हो और आप लोगों से कहा जाए इन संख्याओं में क्या जोड़ा जाए या इन संख्याओं में से क्या घटाया जाए, तो मेरे दोस्त ये समानुपात में आ जाए। मेरी बात को पहले सुन ला। चार वैल्यूज वो आपको देगा, आपसे कहेगा इन संख्याओं में क्या जोड़ दें या इन संख्याओं में से क्या घटा दें कि ये संख्याएं जो हैं वो समानुपात में आ जाए। तो अगर उस संख्या के बारे में आप लोग निकालना चाहते हैं कि वो ऐसी कौन सी संख्या होगी जिसको घटाने या जोड़ने पर ये समानुपात में हो जाएंगे, तो मेरे दोस्त ऐसे क्वेश्चन का तरीका मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ऐसे क्वेश्चन की ट्रिक क्या होती है। मेथड होता है सब में एक्स जोड़ के या एक्स घटा के दोनों का रेशो इक्वल लिख दो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना दो और वहां से एक्स निकाल दो। लेकिन मेरे दोस्त एक जो है यहां पे इस यहां पे इस टाइप का क्वेश्चन बनता है, यहां पे इस टाइप का क्वेश्चन बनता है, तो यहां पे आप एक ट्रिक लगाएंगे, ठीक है। कौन सी ट्रिक है? पहले की गुणा आखिर में करेंगे, एडी हो जाएगा। पहले की गुणा आखिर में करेंगे, बीच के दो की गुणा करेंगे और ज्यादा वाले में से कम वाला घटा देंगे। ये वैल्यू जो होती है हमेशा किसके बराबर होती है? पहली और आखिरी को जोड़ेंगे, पहली और आखिरी को जोड़ेंगे और दूसरी और तीसरी को जोड़ेंगे, उसके अंतर के हमेशा बराबर होती है। बस ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को लगाना होता है, ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को लगाना होता है। क्वेश्चन से मैं आप लोगों को बता देता हूं, एक क्वेश्चन से मैं आप लोगों को बता देता हूं कैसे करते हैं हम क्वेश्चन को, ठीक है। पहली संख्या 23 दी है, दूसरी संख्या 39 दी है, तीसरी संख्या 32 दी है और चौथी संख्या 56 दी है। तो उसने कहा है प्रत्येक में से x को घटाया जाता है तो इस क्रम में प्राप्त संख्याएं समानुपात में है। तो वो संख्या कौन सी होगी जिसको घटाने के बाद ये समानुपात में हो जाती है? तो मैं बता के आया हूं, पहले इसकी गुणा इसमें करिएगा। तो आप कहेंगे तेईस छिक्का एक सौ अड़तीस को आठ हासिल तेरह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह और तेरह एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। क्या आपने गुणा कर दी? आगे बढ़िए, उनतालीस दूनी अठहत्तर को आठ हासिल सात, उनतालीस तिया कितने होते हैं? एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह और सात एक सौ चौबीस हो जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस आप लोग निकाल दीजिए। तो आपने कहा इन दोनों का डिफरेंस जो है वो 40 आ चुका है। अब इनका योग करिए, छप्पन और तीन उनसठ और बीस उनासी हो जाएंगे और इन दोनों का योग करेंगे नौ और दो ग्यारह को एक हासिल एक, ये इकहत्तर हो। इन दोनों का डिफरेंस निकाल दीजिए। ये वाला डिफरेंस जो है इस डिफरेंस के बराबर होगा, आप यहां लिख दीजिए आठ बराबर चालीस। तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एक की वैल्यू आ जाएगी चालीस बटे आठ। यही वो वैल्यू होती है, या ऐसा याद रखिए कि इस वाले अंतर को इससे डिवाइड कर दोगे तो यही वो वैल्यू आ जाएगी, यही वो वैल्यू आ जाएगी जिसको घटाने के बाद ये समानुपात में हो जाएंगे। तो अगर मैं आपसे पूछूं इन चारों वैल्यूज में से मैं क्या घटा दूं, तो आप कहेंगे इन चारों वैल्यूज में से आप पांच घटा दो। इन चारों वैल्यूज में से मैं क्या घटा दूं, तो आप कहेंगे, कहोगे इन चारों वैल्यूज में से आप पांच घटा दो, जो संख्याएं निकल के आएंगी वो समानुपात में आएंगी। ठीक है भाई। तो भैया उसने पूछा है कि भैया इसका और इसका मध्यानुपात क्या होगा, तो x की वैल्यू पांच रखिए, पांच और चार नौ का, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह का, दोनों का मध्यानुपात पूछा है। अगर दोनों का मध्यानुपात पूछा है तो मध्यानुपात का मतलब होता है दोनों की गुणा करके वर्गमूल निकालना।
नौ का वर्गमूल तीन होता है, सोलह का वर्गमूल चार होता है, आंसर जो है वो बारह आएगा। क्वेश्चन का जवाब क्या होगा? क्वेश्चन का जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने एक ऐसा ही क्वेश्चन और आंसर आपसे करूंगा उम्मीद कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। जिनको नहीं पढ़ना है, जिनको नहीं पढ़ना है वो आराम से क्लास से जा सकते हैं दोस्त, है ना। क्यों अपना नेट खर्च कर रहे हो? बहुत सारी चीज़ें हैं जहां नेट जो है वो खर्च हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें, है ना। बहुत शानदार। अब देखिए ध्यान से, फिर से वही कहानी, एक घटाने वाला पूछा था, एक जोड़ने वाला पूछा है कि इसमें x जोड़ा जाता है तो इस क्रम में प्राप्त संख्याएं जो हैं वो समानुपाती होती हैं। तो फिर से वही कहानी जो सिखा के आया हूं, आपके सामने चार संख्याएं लिखी हुई हैं, एक बारह है, एक अट्ठाईस है, एक इक्कीस है, एक पैंतालीस है, एक इक्कीस है, एक पैंतालीस है। तो बारह पंजे साठ को जीरो हासिल छह, बारह चौक अड़तालीस और छह चौवन हो जाएंगे। अट्ठाईस एकम अट्ठाईस को आठ हासिल दो, अट्ठाईस दूनी अट्ठाईस एकम अट्ठाईस को आठ हासिल दो, अट्ठाईस दूनी छप्पन और दो अट्ठावन हो जाएंगे। आप कहेंगे यहां आठ बचेगा, यहां चार बचेगा, जोड़िए पैंतालीस और बावन कितने होंगे? सत्तावन होंगे। अट्ठाईस और एक उनतीस और बीस कितने हो जाएंगे? उनचास हो जाएंगे। सत्तावन में से उनचास जाएंगे तो कितना बचेगा? आठ बचेगा। अगर इस वाले डिफरेंस को इससे डिवाइड कर दोगे तो वो संख्या आ जाएगी जिसको जोड़ने के बाद ये संख्याएं समानुपात में हो जाएंगी, यानी कि यानी कि मेरे दोस्त x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? छह आ जाएगी। अब क्वेश्चन ने पूछा क्या है? क्वेश्चन ने पूछा क्या है मेरे दोस्त? छह और तीन नौ, छह चौक चौबीस और एक पच्चीस, इन दोनों का मध्यानुपात, इन दोनों के बीच मध्यानुपात पूछा है, यानी दोनों के गुणनफल का वर्गमूल पूछा है। तो नौ का वर्गमूल तीन हो जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल पांच हो जाएगा, सवाल का जवाब पंद्रह हो जाएगा। Option number A is the correct answer. Option number A इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, बहुत शानदार। क्वेश्चन नंबर सोलह।
क्वेश्चन नंबर सोलह, ये question income expenditure based question है और ऐसे क्वेश्चन आज के टाइम में तमाम पूछे जा रहे हैं, ठीक है। लगातार जुड़े रहो आप लोग। रोहित शर्मा आउट हो गया, रोहित शर्मा आउट नहीं हुआ, ठीक है, लगातार जुड़े रहो। नागौर वाले सर ये रूट में एक्स वाले समझ नहीं आ रहे हैं। बेटा समझ क्यों नहीं आ रहे हैं? मध्यानुपात का मतलब जिन दो संख्याओं का मध्यानुपात पूछा है उन दोनों की गुणा करके वर्गमूल निकाल दोगे तो आपके सामने मध्यानुपात आ जाएगा, ठीक है। चलिए चलो भाई, ए और बी की मासिक आय का अनुपात, भैया ए और बी की मासिक आय का अनुपात यानी इनकम का Ratio दिया हुआ है दो तीन आप लोगों को दिया हुआ है। उनकी बचत का अनुपात जो है, उनकी सेविंग का अनुपात जो है वो तीन चार आप लोगों को दिया हुआ है। यदि ए की आय बी की बचत के बराबर है, मेरे दोस्त ध्यान से सुनना, ए की आय बी की बचत के बराबर है, ये दोनों जो है वो बराबर करनी है। भाई कैसे करोगे, एक बार मुझे बता दो कैसे करोगे ये बराबर। तो आप कहोगे जी बच्चों का खेल है, बराबर ऐसे करेंगे, दो की गुणा यहां कर देंगे। क्या ए की आय बी के खर्च के बराबर, बी की सेविंग के बराबर आ जाएगी? तो मेरे दोस्त दो की गुणा यहां करी है तो पूरे Ratio में ही दो की गुणा करनी पड़ेगी। अब उसने कहा है इनके खर्चे का अनुपात क्या होगा। छुटकू सा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, चार रुपए कमाए हैं, तीन रुपए बचाए हैं तो एक रुपया उड़ाया होगा। छह रुपए कमाए हैं, चार रुपए बचाए हैं तो छह में से चार गए तो दो रुपए उड़ाए होंगे। यानी उड़ाने का अगर Ratio पूछा है, खर्च करने का अगर Ratio पूछा है तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? सवाल का जवाब जो है भैया एक Ratio दो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक Ratio दो हो जाएगा, ठीक है। इग्नोर करना पड़ेगा मेरे दोस्त, इग्नोर करना पड़ेगा। फटाफट बताइए, बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है भाई क्वेश्चन? कमेंट नहीं करोगे ना, कमेंट नहीं करोगे तो मेरे दोस्त फिर आप क्वेश्चन को आसानी से कर पाओगे। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? दो क्रमागत वर्षों के बीच मेरी आय का अनुपात, मेरी इनकम का Ratio कितना दिया हुआ है? दो और पांच दिया हुआ है।
और खर्चों का अनुपात एक्सपेंडिचर जो है वो चार और सात दिया हुआ है। यदि दूसरे वर्ष में मेरी आय वो तो ये थी बच्चा, तो पांच की वैल्यू पिछहत्तर हजार दी हुई है। दूसरे वर्ष में मेरी आय पिछहत्तर हजार है तो पांच की वैल्यू पिछहत्तर हजार है तो एक की वैल्यू पंद्रह हजार होगी, होगी या नहीं? एक की वैल्यू पंद्रह हजार है तो दो की वैल्यू तीस हजार रही होगी। यानी पहले वर्ष में मैंने तीस हजार कमाए और दूसरे वर्ष में मैंने पिछहत्तर हजार कमाए, दोनों का रेशो निकाला तो बेटा दो पांच का आ गया। आगे बढ़ते हैं। और पहले वर्ष में मेरा खर्च बीस हजार है, यानी चार की वैल्यू कितनी दी है? बीस हजार दी है। पहले वर्ष में मेरा खर्च बीस हजार दे रखा है तो एक की वैल्यू पांच हजार आ जाएगी, तो सात की वैल्यू कितनी आ जाएगी? दूसरे वर्ष में मेरा खर्च पैंतीस हजार हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है। अब क्वेश्चन ने कहा है कि बेटा एक साथ दो वर्षों में मेरी कुल बचत बताइए। तीस हजार में से बीस हजार उड़ा दिए तो बचाए कितने? दस हजार। पिछहत्तर हजार में से पैंतीस हजार उड़ा दिए तो बचाए कितने? चालीस हजार। दोनों का योग आपसे पूछा है तो जवाब क्या हो जाएगा? पचास हजार। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? C option. क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? Option number C. अगर उसने दूसरे साल की इनकम दी है तो उसी से पहले साल की इनकम भी आ जाएगी। अगर उसने पहले साल का एक्सपेंडिचर दिया है तो उसी से दूसरे साल का एक्सपेंडिचर आ जाएगा। और इनकम में से खर्चा घटाओगे तो हमेशा सेविंग बचेगी। दोनों सेविंग का योग पूछा है तो जोड़ दोगे। ठीक है भाई। चलिए भैया, बहुत शानदार। भगवान ने भी कितनी बढ़िया प्रकृति बनाई है। भगवान ने पहले ही सेट कर रखा है कि तू जाके वहां अपना समय बर्बाद करना, तू समय बर्बाद करेगा तेरा सिलेक्शन रुक जाएगा, इनके सिलेक्शन हो जाएंगे, है ना। पता उसे भी है कि मेरा सिलेक्शन इन हालातों से नहीं होगा, लेकिन करे भी तो क्या करे, होनी को होना होगा, होनी तो लिखी ऐसी रखी है। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, बच्चा है, नादान है, समझ जाएगा दोस्त। हाँ फटाफट मुझे इसका जवाब दे दीजिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। होनी को कौन टाल सकता है, लेकिन होनी को टाल नहीं सकते तो होनी में आप लोग ना, आप लोग उस इंसान को दुख दे दोगे, उस इंसान को परेशान कर दोगे जिसको भगवान भी नहीं चाहता कि आप परेशान करो, है ना।
आप नहीं पढ़े तो दोस्त उस इंसान को सबसे ज़्यादा दुख होगा, और वो कोई और नहीं है, वो आपके पेरेंट्स हैं। खैर रोज रोज आपको क्या समझाना, समझिए। ए और बी की मासिक आय का अनुपात ग्यारह तेरह दिया हुआ है। ये दो व्यक्ति हैं, इनकी इनकम का Ratio अगर मैं आपसे पूछूं तो इनकी इनकम का Ratio ग्यारह तेरह दिया हुआ है, ठीक है। इनके खर्च का अनुपात यानी इनके एक्सपेंडिचर का Ratio पूछूं तो वो नौ ग्यारह दिया हुआ है। यदि वे दोनों प्रति माह दो हजार चार हजार रुपए की बचत करते हैं तो ऐसे क्वेश्चन में मैंने आप लोगों को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी बताया है और ऐसे क्वेश्चन में हम लोग तिकड़मबाजी भी फिट कर सकते हैं। कैसे? देखो, अगर मैंने कहीं ग्यारह रुपए कमाए हैं और मैंने नौ रुपए उड़ाए हैं तो मैंने दो रुपए बचाए होंगे। तेरह रुपए कमाए हैं, ग्यारह रुपए उड़ाए हैं तो दो रुपए बचाए होंगे, यानी दोनों की वैल्यू सेम आ रही है, सेविंग जो है वो सेम है और उसने सेम दी भी हुई है। दोनों प्रति माह चार हजार की बचत करते हैं। अगर दोनों मेरे हिसाब से दो रुपए की बचत करते हैं और उसने कहा है दोनों जो है वो चार हजार रुपए की बचत करते हैं, तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो दो हजार के बराबर आ चुकी है? अगर एक पार्ट की वैल्यू जो है वो दो हजार के बराबर आ चुकी है मेरे दोस्त, ठीक है, तो उसने कहा है उनकी आयु में अंतर कितना है, यानी ग्यारह और तेरह की वैल्यू कितनी, दो में दो की वैल्यू पूछना चाह रहा है। तो अगर एक बराबर दो हजार तो दो बराबर कितना हो जाएगा? उसने दो की वैल्यू पूछी है, अंतर पूछा है, तो चार हजार उनकी आय में डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनिए, अगर इसे ऐसे बराबर करके ना करते तो फिर कैसे करते? तो क्रॉस मेथड का यही हम लोग देख लेते हैं इंप्लीमेंटेशन कैसे होता है। मेरे दोस्त अगर मैं आप लोगों को बताऊं, ध्यान से सुनिए, ऐसे क्वेश्चन को फिर हम करते हैं, इसकी इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करिए। जब भी एक चीज का Ratio दिया हुआ हो, उसमें कुछ उसमें कुछ बच्चे आप जोड़ के या घटा के फिर Ratio आप लोगों को दिया हो, तो मेरे दोस्त वहां हम क्रॉस मेथड का यूज कर रहे होते हैं। कैसे करते हैं, कैसे करते हैं बेटा? इसकी गुणा इसमें करते हैं, इसकी गुणा इसमें करते हैं। नौ चौक छत्तीस, ग्यारह चौक चवालीस, ज्यादा वाले में से कम वाला घटा देते हैं। चवालीस हजार में से छत्तीस हजार को घटा देंगे और ये किसके बराबर आएगा? ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस होगा और तेरह निम्मा एक सौ सत्रह होगा। इन दोनों के डिफरेंस के बराबर लिख देते हैं। तो एक सौ इक्कीस में से सत्रह जाएगा तो चार बचेगा और चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आठ हजार हो जाएगी। तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? दो हजार हो जाएगी। तो उसने दोनों की आय का डिफरेंस पूछा है, यानी ग्यारह और तेरह का अंतर, वो दो की वैल्यू पूछना चाह रहा है। तो सवाल का जवाब कितना हो जाएगा? सवाल का जवाब जो है वो चार हजार हो जाएगा।
ठीक है भाई, ये बात समझ में आ गई। सत्रह में कैसे पता चलेगा कि रिलेट करना है? भाई कैसे पता नहीं चलेगा, पहले मुझे वो बताओ। दूसरे वर्ष में मेरी आय पिछहत्तर हजार है, दूसरे वर्ष में मेरी आय पाँच दे रखी है, पाँच की वैल्यू पिछहत्तर है तो एक की वैल्यू पंद्रह है तो दो की वैल्यू तीस आ जाएगी। हो गया काम खत्म। रटना थोड़ी है, वो क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसा तुम्हें करना है। पहले वर्ष में खर्चा बीस हजार दे रखा है तो चार की वैल्यू बीस हजार दे रखी है तो एक की वैल्यू कितनी, पांच हजार निकालेंगे तो सात की वैल्यू कितनी, यहां खर्चा पैंतीस हजार आएगा। अगर अगर हम इनकम में से एक्सपेंडिचर घटा देते हैं तो सेविंग आ जाएगी। ठीक है, चलिए सर प्रयागराज कब आ रहे हैं? प्रयागराज आ रहे हैं बेटा 25 नवंबर को, 25 नवंबर दिन शनिवार, प्रयागराज में होगी मुलाकात। फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब, बताइए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है, आप एक साथ चालू हो जाते हो, ए और बी क्रम से चार हजार और पैंतीस सौ रुपये बचत करते हैं। यदि बी का खर्च ए के खर्च से आधा है तो ए और बी की कुल आय क्या होगी, वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है। क्वेश्चन में कुछ ना कुछ मिसिंग है। हिंदी में आप लोग एक बार मत पढ़ना मेरे दोस्त, हिंदी में हाँ देखो हिंदी यहां से शुरू हो जाती है, वाह मेरे भाई वाह वाह, हिंदी यहां से शुरू हो जाती है, पढ़िएगा हिंदी में। ए और बी की आय का अनुपात, दो व्यक्ति हैं ए और बी, इनकी इनकम का रेशो क्या दिया हुआ है? इनकी इनकम का रेशो सात और पांच आप लोगों को दिया हुआ है। उसने कहा है ए और बी क्रम से चार हजार और पैंतीस सौ की बचत करते हैं। अगर मैं सेविंग पूछूं इनकी तो एक चार हजार की बचत करता है, एक सेविंग पैंतीस सौ की करता है। यदि बी का खर्च ए के खर्च से आधा है, बी का खर्च जो है ए के खर्च से आधा है, यानी ए दो रुपए खर्च करता है तो बी एक रुपया खर्च करता है, आ गया आधा। क्या आप क्रॉस मल्टीप्लाई लगा पाओगे? तो आप कहेंगे बिल्कुल लगा पाएंगे। चार हजार की गुणा एक में करोगे चार हजार आएगा, पैंतीस सौ की गुणा दो में करोगे सात हजार आएगा, तो सात हजार में से चार हजार आप घटा दो। ठीक है भाई, सात की गुणा एक में करोगे सात आएगा, पांच की गुणा दो में करोगे दस आएगा, दस में से सात घटा दो तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन हजार हो जाएगी। तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे एक की वैल्यू एक हजार हो जाएगी। ठीक है।
अब उसने कहा है ए और बी की कुल आय क्या रही होगी। ए और बी की टोटल आय पूछ रहा है, यानी सात और पांच बारह की वैल्यू आपसे पूछना चाह रहा है। आप एक बात बताइए, अगर एक की वैल्यू एक हजार है तो बारह की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप लोग कहेंगे बारह हजार हो जाएगी। क्या हो जाएगी मेरे दोस्त? बारह हजार हो जाएगी। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है। जब आपको कंपैरिजन दिया होता है कि पिछले साल और अब की साल का कंपैरिजन दिया होता है, तो मैं कहता हूं मेरे दोस्त ये क्वेश्चन जो रहने वाला है वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एक बार क्वेश्चन को पढ़िए, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देता हूं, इसके बाद एक क्वेश्चन आप लोग मुझे करके बताना कि क्या होगा उसका बिल्कुल सही जवाब, है ना। समझिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर बीस जो है वो क्या कहना चाहता है, ठीक है। पिछले वर्ष ए और बी की आय का अनुपात, यानी अगर मैं बात करूं तो लास्ट ईयर जो है, लास्ट ईयर जो है ए और बी की इनकम का Ratio चार तीन दिया हुआ था। पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष में, यानी लास्ट ईयर और प्रेजेंट ईयर, प्रेजेंट ईयर मतलब वर्तमान वर्ष में, उनकी आय का अनुपात जो है वो तीन चार दिया हुआ है और दूसरे का अनुपात पांच छह दिया हुआ है। क्वेश्चन को आगे बाद में पढ़ेंगे, क्वेश्चन को आगे बाद में पढ़ेंगे, पहले हम लोग जो है यहां तक का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है भाई। अब देखना मेरी बात को थोड़ा सा समझना, हाँ देखिए अब मेरी बात को थोड़ा सा समझना। आप एक चीज महसूस करोगे, जब लास्ट ईयर मैंने इसकी इनकम देखी थी तो चार थी, यहां लास्ट ईयर इसकी इनकम तीन है, यहां लास्ट ईयर इसकी इनकम तीन थी, यहां लास्ट ईयर इनकी इनकम पांच है। तो जितनी लास्ट ईयर वैल्यू यहां होनी चाहिए थी उतनी ही वैल्यू यहां होनी चाहिए थी, क्योंकि दोनों लास्ट ईयर की हैं, बराबर होनी चाहिए थी। जितनी लास्ट ईयर यहां होनी चाहिए थी उतनी ही लास्ट ईयर यहां होनी चाहिए थी, ये दोनों बराबर होनी चाहिए थी क्योंकि दोनों ही लास्ट ईयर हैं। इनको बराबर करने का तरीका क्या होता है? इनको बराबर करने का तरीका होता है चार तीन तीन पांच का एलसीएम ले लो, तो आप कहेंगे चार तिया बारह पंजे साठ आएगा। पहली संख्या को साठ बनाने के लिए आप कितने की गुणा करोगे? पंद्रह की गुणा करोगे, तो इसमें भी पंद्रह की गुणा कर दो, पूरे Ratio में सेम गुणा होती है। अब आप एक चीज मुझे बताइए मेरे दोस्त, बहुत सोच के जवाब देना है कि इसकी इनकम पिछले साल कितनी थी? साठ, यहां है तीन, तो इसे साठ बनाने के लिए क्या बीस की गुणा कर दोगे? Ratio ये कहता है पूरे Ratio में आपको गुणा करनी पड़ेगी, तो क्या यहां भी बीस की गुणा करनी पड़ेगी? मामला सेट बैठ चुका है, यहां एक ही लास्ट ईयर की इनकम साठ थी, यहां भी लास्ट ईयर की इनकम साठ है।
बी की लास्ट ईयर की इनकम 45 थी, इसे 45 बनाने के लिए 9 की गुणा यहाँ कर दो तो 9 की गुणा यहाँ करनी पड़ेगी। ये आपके सामने सेट डाटा आपको मिल चुका है। कैसे? लास्ट ईयर इसकी इनकम 60 तो लास्ट ईयर इसकी इनकम 60, लास्ट ईयर इसकी इनकम 45, लास्ट ईयर इसकी इनकम 45, क्या बराबर हो चुकी है? और हमने सेम नंबर से बेटा मल्टीप्लाई भी किया है। अगर 15 की गुणा यहां की है तो पूरे रेशो में 15 की गुणा की है, अगर 20 की गुणा यहां की है तो पूरे रेशो में 20 की गुणा, 9 की गुणा यहां तो पूरे रेशो में 9 की गुणा। अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ने कहा है कि यदि वर्तमान वर्ष में उनकी कुल आय 24.12 लाख है, वर्तमान वर्ष में, वर्तमान वर्ष कौन सा है? ये वाला, ये 80 कमाता है, ये चौवन कमाता है, 80 और चौवन टोटल 134 कमाते हैं। 80 और चौवन टोटल, 80 और चौवन टोटल कितना कमाते हैं? 134 कमाते हैं। उसने कितनी कहा है? उसने कहा है 24.12। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 24.12 बटे 134 हो जाएगी। अब उसने पूछा क्या है? अब उसने ये कहा है, अब उसने ये कहा है कि पिछले वर्ष में ए की आय और वर्तमान वर्ष में बी की आय का योग क्या है। पिछले वर्ष में ए की आय, पिछले वर्ष में ए की आय 60 रुपए थी और वर्तमान वर्ष, वर्ष में बी की आय चौवन रुपए है। दोनों का योग पूछना चाह रहा है। क्या वो 60 और चौवन का योग पूछना चाह रहा है? तो क्या वो आपसे 114 की वैल्यू पूछना चाह रहा है? क्या वो आपसे 114 की वैल्यू पूछना चाह रहा है? तो मेरे दोस्त वो 114 की आपसे वैल्यू पूछना चाह रहा है। तो ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सर लास्ट ईयर चेक करो, मुस्कान गुलिया जी कह रही हैं लास्ट ईयर चेक करो। लास्ट ईयर चेक कर लिया, चार तीन तीन पांच का एलसीएम 60 आएगा। इसे 60 बनाने के लिए 15 की गुणा, पहले ये रेशो दिया हुआ था तो इस पूरे रेशो में 15 की गुणा हो जाएगी। इसकी लास्ट ईयर की इनकम 60 है, इसे 60 बनाने के लिए 20 की गुणा, ये रेशो दिया हुआ था तो पूरे में 20 की गुणा। यहां इसे 45 बनाने के लिए 9 की गुणा, तो ये रेशो दिया हुआ था, यहां भी 9 की, यहां भी 9 की, तो ये भी इसके बराबर होगी, ये इसके बराबर होगी। दिक्कत समस्या कहाँ आई? अब देखिए मेरे दोस्त, ये 80 रुपए कमाता है, ये चौवन रुपए, दोनों मिलके एक सौ चौंतीस रुपए, दोनों की वर्तमान आय कितनी है? 24.12 लाख है। तो एक पार्ट की वैल्यू 24.12 बटे एक सौ चौंतीस आ जाएगा। ठीक है, तो उसने पूछा है पिछले वर्ष ए की आय और अब के वर्ष बी की आय का अनुपात योग क्या है। तो बीस तिया साठ और नौ छिक्का चौवन यानी एक सौ चौदह की वैल्यू पूछना चाह रहा है। ठीक है, हाँ चलिए।
कोई दिक्कत? हाँ। अब दोस्त काटा पीटी आप लोगों को मचानी होगी कैसे? दो पंजे दस होगा, दो सत्ते चौदह होगा, दो छिक्का बारह होगा, दो सत्ते चौदह होगा। अब आप इसे डिवाइड कर लेना कितना आएगा। अब आप इसे डिवाइड कर लेना, बीस से भी बी को गुना क्यों नहीं किया? बीस से बेटा बी को, ये अलग रेशो है, ये अलग रेशो है, पूरे रेशो में मल्टीप्लाई होती है, तो ये रेशो है, इसमें बीस की करिए तो इसके दूसरे पार्ट में भी होगी। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई? अगर यहां पर नौ की गुणा करिए तो इसमें पूरे में नौ की गुणा होगी। ठीक है भाई, ये अलग रेशो दिया है, ये अलग रेशो दिया है और ये अलग रेशो दिया है, रेशो में सेम मल्टीप्लाई होती है। ठीक है भाई, चलिए एक बार इसे सॉल्व करके बताइए कितना आएगा, लगभग लगभग कितना आएगा भाई। आ जाएगा आंसर। देखो ये एक बार तो कटेगा नहीं, सत्तावन जो है सड़सठ से एक बार तो कटेगा नहीं, जीरो पॉइंट कुछ आएगा तो चौबीस पॉइंट एक दो से थोड़ा सा कम आएगा, चौबीस पॉइंट एक दो से ना तो ये आंसर आएगा और इन तीनों में से कुछ भी आंसर आ सकता है। आंसर तो सटीक आएगा, एक बार आप देख लो क्या आएगा आंसर। ए आ रहा है, हाँ ठीक है भाई, इसे एक बार सॉल्व कर लो कितना आएगा। अप्रोक्सीमेशन से जा सकते हैं क्या? अगर मैं आपसे कहूं आ, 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 इसे छियासठ मान सकता हूं। अगर इसे थोड़ी देर के लिए छियासठ मान लूं, सड़सठ को छियासठ मान लूं, तो मैंने कम माना है, आंसर बढ़ा हुआ आएगा, उसको कम करना पड़ेगा। तो छह चौक चौबीस होगा, पॉइंट लगेगा, छह दूनी बारह हो जाएगा। ठीक है, तो यहां देखेंगे छह से काटेंगे ग्यारह बार कट जाएगा। अब आप इसकी गुणा करके देखिए, ग्यारह की सत्तावन दूनी एक सौ चौदह को चार हासिल लगे ग्यारह, सत्तावन जीरो जीरो, ग्यारह को एक हासिल लगा एक, सत्तावन और सत्तावन चौक कितना होगा, सात चौक अट्ठाईस को आठ हासिल दो, पाँच चौक बीस और दो बाईस, दो सौ अट्ठाईस हो जाएगा, दो सौ अट्ठाईस और एक दो सौ उनतीस हो जाएगा। तो इसे ग्यारह से डिवाइड कर दीजिए, ग्यारह दूनी बाईस होगा, जीरो इक्यानवे हो गया, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होगा, इससे थोड़ा सा कम यानी बीस पॉइंट पाँच दो ही आएगा, बीस पॉइंट पाँच दो ही इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। बस मैंने इस सड़सठ को छियासठ मान लिया है जिससे ये वैल्यू आसानी से कट जाए। अगर मैं एग्जैक्ट से कम मान रहा हूं नीचे तो आंसर बढ़ा हुआ आएगा, और आंसर बढ़ा हुआ बीस पॉइंट आठ के करीब जा रहा है, तो मेरे दोस्त ये आठ से छोटा ही आएगा। ठीक है सर, ये क्वेश्चन आ सकता है क्या? हाँ, यही तो दिक्कत है जो आपको हमेशा रुलाती है, यही तो दिक्कत है जो बहुत सारे बच्चे, इसीलिए कोई टीचर चाहता भी नहीं है कि आप लोगों को मतलब एक लेवल के क्वेश्चन कराए जाएं, क्योंकि आप रोने बहुत जल्दी लगते हो। ठीक है, चलाना भाई इसको।
चलिए मेरे दोस्त, हाँ स्किप करना बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा, एक बेहतरीन क्वेश्चन माना जाता है। मैं दोबारा से फिर से बता देता हूं, बढ़िया क्वेश्चन है। मैं फिर से कह रहा हूं मेरे दोस्त, आप कर लीजिए क्वेश्चन को, देखिए थोड़ा ध्यान से। क्वेश्चन ने कहा है ए और बी की आय का अनुपात चार तीन था लास्ट ईयर, पिछले वर्ष, पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष में उनका व्यक्तिगत अनुपात ये दिया है, दोनों रेशो अलग दी है, ये रेशो अलग है, ये रेशो अलग है। आपने देखा पिछले साल यहां चार तीन था, यहां तीन पांच है, बराबर नहीं है। तो मेरे दोस्त बराबर करने के लिए इन सबका एलसीएम लो, साठ हो जाएगा। इसे साठ बनाने के लिए पंद्रह की गुणा करो, अगर एक एलिमेंट में पंद्रह की गुणा कर दी तो दूसरे एलिमेंट में भी पंद्रह की गुणा होगी। पिछले साल इसकी इनकम साठ थी तो इसे साठ बनाने के लिए बीस की गुणा कर दो तो बीस की गुणा यहां हो जाएगी। इसकी इनकम पैंतालीस थी, पैंतालीस बनाने के लिए नौ की गुणा कर दो, नौ की गुणा यहां हो जाएगी। वर्तमान वर्ष में उनकी आय, आय का योग जो है एक सौ चौंतीस है, उसने चौबीस पॉइंट बारह लाख दिया है, एक की वैल्यू इतनी हो जाएगी। तो पिछले वर्ष ए की आय और अब के वर्ष बी की आय का योग पूछा है, यानी कि एक सौ चौदह की वैल्यू पूछना चाह रहा है। सवाल का जवाब आ जाएगा। अब आपको जो डिसाइड करना है कर लो, दस मिनट लेगा या बीस मिनट लेगा या पच्चीस मिनट लेगा या स्किप करना है, वो आपके एंड पे छोड़ता हूं। फटाफट बताएंगे क्या होगा। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन आप लोगों के सामने है दोस्त। फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है ए और बी की पिछले वर्ष की आय का अनुपात चार तीन है। लास्ट ईयर की बात कर लेते हैं, ए और बी की आय का अनुपात कितना दिया हुआ है, चार तीन दिया हुआ है। उन दोनों की पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष की आय का अनुपात लास्ट ईयर और प्रेजेंट ईयर की रेशो दिया हुआ है तीन चार और ये दिया हुआ है पांच छह। तो अभी आप लोगों को बता के आया हूं कि बराबर करना होगा लास्ट ईयर को, साठ बनाने के लिए बीस की गुणा यहां, तो बीस की गुणा यहां करनी होगी। अगर इसकी इनकम देखोगे साठ चार तीन तीन पांच का एलसीएम कितना है, चार तीन तीन पांच का एलसीएम पांच चौक बीस तिया साठ है, तो यहाँ बेटा बीस की गुणा थोड़ी ना करेंगे, पंद्रह की गुणा करेंगे। तो पंद्रह की गुणा यहाँ करनी होगी। अगर पंद्रह की गुणा यहाँ कर दी है तो पंद्रह की ही गुणा यहाँ करनी होगी। पूरे रेशियो में सेम नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। अगर ये साठ हो चुका है तो इसे साठ बनाने के लिए बीस की गुणा यहां, बीस की गुणा यहां, पूरे रेशियो में मल्टीप्लाई कर दी। इसे पैंतालीस बनाने के लिए नौ की गुणा यहां, नौ की गुणा यहां, पूरे रेशियो में सेम नंबर की मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है भाई।
अब देखना उसने कहा है यदि चालू वर्ष के लिए उनकी कुल आय इतनी है, चालू वर्ष में ये अस्सी रुपए कमाता है और ये चौवन रुपए कमाता है, अस्सी और चौवन एक सौ चौंतीस हो जाएगी। उसने कही है 8.04, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 8.04 बटे एक सौ चौंतीस हो जाएगी। अब क्वेश्चन ने कहा क्या है, तो बी की पिछले वर्ष की आय कितनी है, यानी वो 45 की वैल्यू आपसे पूछना चाह रहा है। ये इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, ये इस क्वेश्चन का बच्चे सही जवाब हो जाएगा। अब देखना, अगर मैं इसे थोड़ी देर के लिए 135 मान लूं, क्या बढ़ी हुई मान रहा हूं? अगर बढ़ा हुआ इसे मान रहा हूं तो आंसर कम आएगा, यानी आंसर उससे थोड़ा सा ज्यादा आना होगा। तो 45 से ये तीन बार कट जाएगा, कटेगा या नहीं? तीन से काटा, तीन दूनी छह, दो बचेगा, तीन छिंग अठारह, दो बचेगा, तीन अट्ठे चौबीस, यानी आंसर दो पॉइंट छह आठ से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, बस थोड़ा सा ज्यादा दो पॉइंट छह आठ से। तो दो पॉइंट छह आठ से थोड़ा सा ज्यादा ये भी है, दो पॉइंट छह आठ से बहुत ज्यादा ये भी है, दो पॉइंट छह आठ से ये कम है और दो पॉइंट छह आठ से बहुत ज्यादा ये भी है। तो आंसर कितना आएगा, दो पॉइंट सात लाख आ जाएगा। ठीक है, अगर मैंने यहां वैल्यू बढ़ाई है तो आंसर एक्चुअल आंसर कम आया होगा, उससे थोड़ा सा ज्यादा आंसर आएगा, सही आंसर। अगर वैल्यू यहां मैंने घटाई है तो सही आंसर बढ़ा हुआ आया होगा, उससे थोड़ी सी घटानी पड़ेगी वैल्यू। ठीक है भाई, तो आंसर क्या आएगा, 2.7। मर्जी आप लोगों की है, करना चाहते हैं मोस्ट welcome, नहीं करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई, जैसे आपका मन करे वैसे कर लेना। क्वेश्चन का करने का तरीका जो रहने वाला है वो यही रहने वाला है, बिल्कुल सेम रहने वाला है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग बढ़ते हैं। हाँ, ये पूरा पूरा कट रहा है तो भाई पूरा पूरा काट दो, अगर पूरा पूरा कट रहा है तो पूरा पूरा भी आप लोग काट सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब हम सिक्के के क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दो तीन क्वेश्चन सिक्के के कर लें, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। हीरे टूटने वाले क्वेश्चन करेंगे, सिक्के वाले क्वेश्चन अभी कर लेते हैं मेरे दोस्त। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बक्से में एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे वाले कुल 280 सिक्के हैं। बेटा कौन कौन से सिक्के हैं? एक रुपए के सिक्के हैं, पचास पैसे के सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, और टोटल मिला के कितने सिक्के हैं? 280 कॉइन है, यानी 280 कॉइन है। ठीक है, आगे देखना क्या कह रहा है। उनकी कीमत का अनुपात, सबसे पहले यह समझना उनकी कीमत का अनुपात दिया है। दो चीजों का अनुपात देता है, या तो वो सिक्कों की संख्या का अनुपात देता है या फिर वो कीमत का अनुपात देता है। तो अगर कीमत का अनुपात कितना दिया है, आठ, चार और तीन दिया है, तो आपके पास है टोटल सिक्कों की संख्या। तो सबसे पहले आप सिक्कों का ही अनुपात निकाल लो, जिसकी संख्या आप लोगों के पास मौजूद है उसी का अनुपात निकाल लो। अगर यहां रुपयों की संख्या होती कि टोटल मूल्य इतना दिया हुआ है, तो फिर हम मूल्यों की संख्या का अनुपात निकालते। ठीक है, समझना। अगर एक रुपए के आठ सिक्के हैं, एक रुपए के मिला के आठ रुपए बैठ रहे हैं, तो टोटल कितने सिक्के होंगे? आठ सिक्के होंगे। भाई आठ को एक से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा? आठ आएगा। एक रुपए में होते हैं पचास पैसे के दो सिक्के, तो चार रुपए में कितने होंगे? तो आप कहेंगे यहां भी आठ सिक्के बैठे होंगे। एक रुपए में होते हैं पच्चीस पैसे के चार सिक्के, तो तीन रुपए में कितने होंगे? बारह सिक्के हो जाएंगे। होंगे या नहीं? यानी मेरे हिसाब से सिक्कों की संख्या बारह और आठ बीस और आठ अट्ठाईस बैठ रही है। उसने सिक्कों की संख्या 280 दी है, तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो 10 आ जाएगी? अगर एक पार्ट की वैल्यू 10 आई है तो आठ पार्ट की वैल्यू 80, आठ पार्ट की वैल्यू 80 और 12 पार्ट की वैल्यू 120 आएगी। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है उनमें एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या कितनी होगी? तो मेरे दोस्त 80 संख्या होगी। अगर आपसे पूछता है एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे 80 हो जाएगी। ये बात समझ में आ गई। एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या अगर आप लोगों से पूछी जाती है तो क्या हो जाएगी? 80 हो जाएगी। याद रखना, याद रखना, या तो यहां सिक्के की संख्या दी हुई होगी, अगर सिक्के की संख्या दी हुई है तो सिक्कों का ही अनुपात निकालना होगा। अगर रुपयों की संख्या दी हुई है, रुपयों की वैल्यू दी गई है, तो फिर रुपयों का ही अनुपात आपको निकालना होगा, कीमत का ही अनुपात निकालना होगा। यानी कि मेरे दोस्त जिसकी भी वैल्यू आप लोगों को दी हुई है, जिसकी भी वैल्यू आप लोगों को दी हुई है, उसी का Ratio आप लोगों के पास होना चाहिए। 143 था सर जी, 134 नहीं था पिछला वाला। यार क्यों परेशान करने पे तुले हुए हो? बीस और चौक अस्सी, नौ छिक्का चौवन, अस्सी और चौवन एक सौ चौंतीस होते हैं। कुछ पूछ रहे हैं जी ये कहां से आया है 8.04, पढ़ोगे तभी तो पता चलेगा ये यहां से आया है, ये यहां से आया है।
ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग मुझे दे दो, क्या होगा इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग मुझे दे दो। बस दो ही टाइप के सिक्के के क्वेश्चन बनते हैं, वो दोनों टाइप के क्वेश्चन मैं करा दूंगा मेरे दोस्त। इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों की तरफ से आना चाहिए। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। आप ना ऑफलाइन में होने चाहिए थे, आप ऑफलाइन में होने चाहिए थे मेरे साथ, तब मजा आता। अब तो मैं चेहरा भी तो नहीं देख पा रहा आप लोगों का, कैसे महानुभाव आप लोग हैं जो कमेंट कर रहे हैं, फर्जी कमेंट। कैसा चेहरा होगा कमेंट करने के बाद, कितनी चेहरे पे हंसी होगी, मुस्कान होगी। <laughs> हमने परेशान कर दिया है। एक बार आपका चेहरा तो मुझे देखना था कि आप कमेंट करके कितना मुस्कुराते हो। चलिए आ जाओ बलू को आ जाओ। एक थैले में दो रुपये पचास पैसे, बीस पैसे तथा दस पैसे के सिक्के हैं। भाई कौन कौन से हैं? दो रुपए के सिक्के हैं, पचास पैसे के सिक्के हैं, आगे बढ़ते हैं, बीस पैसे के सिक्के हैं और दस पैसे के सिक्के आप लोगों को दिए हुए हैं। सिक्के पाँच आठ चार तीन के अनुपात में है। ये सिक्कों का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है पाँच आठ चार तीन, यानी सिक्के का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है, सिक्के का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है। अब आप एक चीज मुझे बताइए, क्या कहा है उसने आगे? इन सिक्कों का कुल मूल्य है, यानी सिक्कों की कीमत जो दी हुई है वो एक सौ इक्यावन दी हुई है। तो यहां भी सिक्कों की कीमत का ही अनुपात आपके पास होना चाहिए, जिसकी वैल्यू आप लोगों को दी हुई है उसका अनुपात होना चाहिए। तो अगर दो रुपए के पांच सिक्के हैं तो कीमत कितनी बन गई होगी? दो रुपए के पांच सिक्के जब मिलेंगे तो दस रुपए बन जाएंगे, ठीक है। पचास पैसे के आठ सिक्के हैं तो पचास की गुणा आठ में करोगे चार सौ, चार सौ पैसे के चार रुपए होते हैं। बीस पैसे के चार सिक्के हैं, बीस पैसे के चार सिक्के हैं तो ये अस्सी पैसे हो जाएंगे, और दस पैसे के तीन सिक्के हैं तो ये तीस पैसे हो जाएंगे। क्या कोई दिक्कत है आप लोगों को? अच्छा एक बात मुझे बताइए, अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि टोटल मूल्य इतना है, रुपए में इतना है, तो क्या पैसे में इतना हो जाएगा?
अगर ये दस रुपए हैं तो क्या ये हजार पैसे हो जाएंगे? अगर ये चार रुपए हैं तो ये चार सौ पैसे हो जाएंगे। सारा कुछ हमने पैसे में कन्वर्ट कर लिया। अब देखना ध्यान से, मैं देखूं मेरे हिसाब से मेरे पास चौदह सौ अस्सी और तीस, पंद्रह सौ दस रुपए बैठ रहे हैं, पंद्रह सौ दस पैसे मेरे पास बैठ रहे हैं। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पंद्रह हजार सौ पैसे बटे पंद्रह सौ दस। तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो दस निकल के आ जाएगी, आएगी या नहीं? तो उसने पूछा है थैले में कुल कितने सिक्के हैं? आठ और पांच तेरह और चार सत्रह और तीन बीस पार्ट की वैल्यू वो आपसे पूछना चाह रहा है। भाई टोटल सिक्के तो बीस है, तो अगर एक बराबर दस आया है तो बीस बराबर कितना आएगा? तो आप कहेंगे थैले में टोटल दो सौ सिक्के हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बात समझ में आ गई क्या? बात समझ में आ गई क्या? हाँ, पापा का सपना है तो पापा का, पापा का सपना पूरा होना चाहिए, है ना? पापा का सपना है तो पापा का सपना पूरा होना चाहिए। ठीक है भैया, क्या बवाल चल रहा है ये, हैं? चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, एक हीरे वाला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर चौबीस, एक हीरे का मूल, एक हीरे का मूल्य उसके भार के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है। यानी अगर मैं हीरे की कीमत आपसे पूछूं तो उसके वेट के स्क्वायर के बराबर है, वो आपसे ये कहना चाह रहा है, जो उसका वजन है उसके वर्ग के बराबर है। यह हीरा चार भागों में इस प्रकार टूटा कि उसके टुकड़ों का भार, एक हीरा था, ये हीरा चार भागों में दोस्त टूट चुका है। उस चार भागों का अनुपात क्या दिया हुआ है? एक दो तीन चार। क्वेश्चन बाद में पढ़ूंगा, पहले यही इसका थोड़ा सा समस्या का समाधान कर देता हूं हीरे का। ये जो हीरा टूटा है चार भागों में टूटा है, पहला हिस्सा एक है, दूसरा हिस्सा दो है, तीसरा हिस्सा तीन है, चौथा हिस्सा चार है। तो चार और तीन सात और दो नौ और एक दस। क्या शुरुआत में जो हीरा रहा होगा वो दस यूनिट का रहा होगा? एक यूनिट यहां टूट गया, दो यूनिट यहां टूट गया, तीन यूनिट यहां टूट गया, चार यूनिट यहां टूट गया। अगर जितने वजन का है हीरा, क्या उसका वर्ग कर देंगे तो क्या शुरुआत में जो कीमत आ जाएगी वो सौ रुपये आ जाएगी, प्राइस जो है वो सौ रुपये आ जाएगा।
अगर इस वाले हीरे की कीमत पूछूं तो एक का स्क्वायर एक आ जाएगा, दो का स्क्वायर वर्ग करना है, चार रुपए इसकी कीमत आएगी, नौ रुपए इसकी कीमत आएगी, सोलह रुपए इसकी कीमत आएगी। क्या वजन के वर्ग के बराबर है उसकी कीमत? अब क्वेश्चन ने कहा क्या है? क्वेश्चन ने कहा है मेरे दोस्त, यदि टूटने पर हीरे के मूल्य में सात हजार की कमी हुई हो, एक बार खुद देख लो ना आपके हिसाब से कितने की कमी हुई है। तो बेटा टूटने से पहले हीरे की कीमत सौ रुपए थी, टूटने से पहले हीरे की कीमत सौ रुपए थी और टूटने के बाद सोलह और नौ पच्चीस और चार उनतीस और एक तीस रुपए रह गई। टूटने से पहले हीरे की कीमत सौ रुपए थी और टूटने के बाद जो है वो तीस रुपए रह गई। तो मेरे दोस्त सत्तर रुपए का घाटा हो गया, सौ में से तीस जाएगा, सत्तर रुपए का घाटा हो गया। टूटने के बाद सत्तर रुपए का घाटा हो गया और भाई साहब ने कहा है सात हजार रुपए का घाटा हो जाता है। तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो होगी वो सौ रुपए हो जाएगी? अब बता तुझे पूछना क्या है। अगर आपके पास एक पार्ट की वैल्यू है तो आप कहिए अब बता तुझे पूछना क्या है। क्वेश्चन ने कहा हीरे की मूल कीमत कितनी है, यानी वो सौ पार्ट की वैल्यू पूछना चाह रहा है, वो सौ पार्ट की वैल्यू पूछना चाह रहा है। अगर एक बराबर सौ तो सौ बराबर कितना हो जाएगा? हीरे की मूल कीमत जो है वो दस हजार आ जाएगी, सत्तर हजार होगा। अच्छा ये सत्तर हजार है, सत्तर हजार है मेरे दोस्त, सत्तर हजार है तो यहां भी एक हजार हो जाएगा, यहां एक लाख हो जाएगा। तो मूल कीमत कितनी आ जाएगी? ऑप्शन नंबर डी। मूल कीमत कितनी आ जाएगी? ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक और बेहतरीन सा क्वेश्चन हीरे का, फटाफट से मुझे बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। जब भी रेशो या सर स्क्वायर क्यों करा है बेटा, बोला है मैंने स्क्वायर भी बनाया हुआ है, मूल्य जो है उसके भार के वर्ग के बराबर है, तो भारी तो दिया हुआ है, इसका वर्ग करोगे तभी तो मूल्य आएगा, तो इसलिए मैंने वर्ग किया है। हैं सत्तर कहां से आया? एक पूछ रहा जी सत्तर कहां से आया। चलो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जवाब आप लोग मुझे देंगे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जवाब आप लोग मुझे देंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त कि एक हीरे का मूल्य उसके भार के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है, कोई दिक्कत नहीं है, मूल्य जो है उसके भार के वर्ग के बराबर है, ये सोच के आपको चलना है। एक चौदह ग्राम हीरे का मूल्य पच्चीस सौ साठ है। एक चौदह ग्राम हीरे का मूल्य क्या दे रखा है? पच्चीस सौ साठ रुपए दे रखा है, पच्चीस सौ साठ रुपए दे रखा है।
यह हीरा पांच नौ के अनुपात में दो टुकड़ों में टूट जाता है। यह हीरा जो है पांच और नौ के अनुपात में दो टुकड़ों में टूट जाता है। ठीक है भैया, इसके टूटने के कारण कितने प्रतिशत की हानि हुई वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। अब मेरी बात को समझना, अगर इस वैल्यू से दोस्त क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो क्वेश्चन आएगा पॉइंट में, कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। मैं अभी बता के आया हूं, मैं अभी बता के आया हूं कि अगर रेशो या आपसे परसेंटेज पूछी जाए तो आपको ये शुरुआत वाली वैल्यू की कोई आवश्यकता नहीं होती। आपने बस केवल यहां देखा कि मूल्य जो है उसके भार के वर्ग के बराबर है, तो मेरे दोस्त यहां उसका भार चौदह था तो इसका मूल्य एक सौ छियानवे हो जाएगा। चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे होता है। यहां इसका भार पांच है तो इसकी कीमत पच्चीस हो जाएगी। यहां इसका भार नौ है तो इसकी कीमत इक्यासी हो जाएगी। कोई दिक्कत? अगर मैं यहां से कहूं कि टोटल कीमत कितनी हो चुकी है तो आप कहेंगे टोटल कीमत एक सौ छह हो जाएगी। तो अगर अगर मैं आप लोगों से कहूं कि घाटा कितने का हो गया तो आप कहेंगे नब्बे रुपए का, और घाटा हुआ किस पर है आप कहेंगे एक सौ छियानवे रुपए पर, तो सौ पर कितना हो जाएगा, सौ पर कितना हो जाएगा मेरे दोस्त। अब इसे सॉल्व कर लो, अब इसे सॉल्व कर लो, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। अब इसे आप एक बार सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। देखो भाई घाटा पाटा क्या हो रहा है, है? दो से काटियो पैंतालीस बार, दो से काटियो दो नाम अठारह, दो अट्ठे सोलह, ठीक है भाई। देखना थोड़ी सी बात को समझना, अट्ठानवे से जब इसे काटोगे, थोड़ी देर को मैं इसे सौ ही मान लूं, सौ मान लिया तो बढ़ा के माना है, आंसर जो आएगा कम आएगा, उससे बढ़ाना पड़ेगा। सौ से सौ कट गया तो पैंतालीस आंसर आ रहा है, पैंतालीस से थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। पैंतालीस से थोड़ा सा बढ़ाने का मतलब ऐसा भी नहीं है इतना बढ़ा देंगे। देखो ये दोनों तो आंसर होने से रहे, तो आपको इन दोनों में रिस्क लेना है, या तो पैंतालीस पॉइंट नौ दो होगा या उनचास पॉइंट सात एक होगा। तो पैंतालीस से थोड़ा सा भाई दो ही यूनिट तो बढ़ाया, तो मेरे हिसाब से सी ऑप्शन इसका जवाब हो जाएगा। मेरे हिसाब से सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक बार आप यूज कर लेना, ठीक है, एक बार आप यूज कर लेना मेरे दोस्त, सी ऑप्शन हो जाएगा। और अगर सी नहीं है तो बी लगा देना होगा, इन दोनों में से ज्यादा चांसेस हैं। अगर मैं आपकी जगह होता तो 90% में इसी ऑप्शन को टिक करके आता, क्योंकि बस केवल दो ही तो वैल्यू बढ़ाई है, ज्यादा थोड़ी ना, दो वैल्यू बढ़ाते ये कट जाएगा 45, तो आंसर जो आएगा, आंसर जो आएगा थोड़ा सा ज्यादा आएगा।
ठीक है, एक बार कैल्सी से चेक करके देख लो मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये रहा बेटा, ये क्वेश्चन आपसे हॉस्टल वाला भी करके बन सकता है कि एक हॉस्टल में लड़के और लड़कियों का अनुपात ये था, बाद में कुछ लड़के, इतने लड़के आ गए, तो बताओ अब लड़कियों की संख्या कितनी बढ़ी। वो आपसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है। मैंने यहां शहरी और ग्रामीण करके क्वेश्चन लिया है, मैंने यहां शहरी और ग्रामीण करके क्वेश्चन लिया है। एक बार एक बार क्वेश्चन को पढ़िए और मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहना चाह रहा है भाई, ध्यान से समझना क्या कहना चाह रहा है। देखो मामले को थोड़ा सा समझना, क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। क्वेश्चन कहना चाहता है कि 1200 कर्मचारियों के एक कार्यालय में टोटल कर्मचारी कितने हैं, 1200 हैं। उसने कहा है कर्मचारियों के शहरी सदस्यों का ग्रामीण से अनुपात, यानी कि अर्बन और रूरल का रेशो क्या दे रखा है, आठ और सात दे रखा है। यानी अगर मैं अर्बन की संख्या निकालूं, आठ जो है वो शहरी है, टोटल कितने में, पंद्रह में से, तो 1200 में से कितने होंगे, ये अर्बन की संख्या आ जाएगी। पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, ये छह सौ चालीस जो है वो शहरी हो जाएंगे। अगर 1200 में से 640 शहरी हो गए तो 560 जो हो जाएंगे वो ग्रामीण हो जाएंगे। इस बात में कोई दिक्कत है ही नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुछ नए कर्मचारियों के शामिल होने के बाद जिनमें से 20 ग्रामीण शामिल हुए हैं, अगर 20 ग्रामीण शामिल हुए हैं तो ग्रामीण की संख्या अब 580 हो गई होगी, तो रेशो जो है वो पांच चार हो जाता है। यानी रेशो कितना हो गया, पांच चार हो गया। चार की वैल्यू 580 तो एक की वैल्यू एक, चार एकम चार, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, एक की वैल्यू 145 तो पांच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पांच पंजे पच्चीस को पांच हासिल दो, पांच चौक बीस, बाईस को दो हासिल सात सौ पच्चीस हो जाएगा। तो उसने कहा नए शहरी कर्मचारियों की संख्या कितनी है, तो जवाब तो सात सौ पच्चीस होगा, लेकिन दोस्त उसमें मिसप्रिंट है, उसने पूछा है बढ़े हुए बढ़े हुए शहरी कर्मचारियों की संख्या कितनी है, तो आप इसमें से इसे घटा दीजिए, पांच में से जीरो गया पांच आएगा और बारह में से चार जाएगा आठ आएगा। ठीक है भाई, तो पिचासी जो है वो शहरी बढ़े हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पिचासी जो है वो शहरी बढ़े हैं, तो उसमें ये लिखना था नए बढ़े शहरी कर्मचारियों की संख्या कितनी है, नए बढ़े हुए शहरी कर्मचारियों की संख्या कितनी है, तो आपका जवाब होगा, आपका जवाब होगा बेटा पिचासी। ठीक है भाई, बात क्लियर है? तो आप कहेंगे जी बात जो है क्लियर है। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये वही है मेरे दोस्त, पढ़िएगा एक बार क्वेश्चन को, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है।
580 सर कैसे आया? ऐसे आया बेटा, 560 पहले थे, ग्रामीण 20 ग्रामीण और आ गए तो अब 580 हो गए। Ratio उसने पाँच चार दिया है, चार की वैल्यू 580 तो एक की वैल्यू 145 तो पांच की वैल्यू शहरी जो है अब 725 हो चुके हैं। कितने बढ़े? तो इसमें से ये घटा दिया, पिचासी बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 27, पढ़िए एक बार क्वेश्चन, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। हाँ लव you भाई, लव you. चलो आ जाओ। एक समूह में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात सात छह है। लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात, बॉयज और गर्ल्स का Ratio मैं आपसे पूछूं तो आप क्या बताएंगे? सात छह दिया हुआ है। यदि चार और लड़कों समूह में आ जाते हैं, लड़कों की संख्या चार और बढ़ जाती है तथा तीन लड़कियां समूह से चली जाती हैं, तीन लड़कियां जो हैं वो समूह से निकल ली हैं, तो लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात जो है वो चार तीन हो जाता है। क्या क्रॉस वाली फील आ रही है? क्या क्रॉस वाली फील आप लोगों को आ रही है? नहीं आ रही है तो आनी चाहिए। मैंने बताया है जब एक Ratio आप लोगों को दिया हुआ हो, घटाने बढ़ाने के बाद Ratio आप लोगों को दिया हुआ हो, तो आप वहां क्रॉस मेथड लगा रहे होंगे। ठीक है, कैसे लगाते हैं? चार तिया बारह होगा और चार की माइनस तीन में माइनस बारह, ज्यादा वाले में से कम वाला घटाते हैं, बारह में से कम वाला घटाइए, माइनस बारह को घटा दीजिए। अब इधर देखिए, सात तिया इक्कीस होगा, छह चौक चौबीस होगा, चौबीस में से इक्कीस को घटा दीजिए, तो आप यहां से क्या कहेंगे? यहां से मेरे दोस्त तीन बचेगा और तीन की वैल्यू माइनस माइनस प्लस बारह बारह चौबीस हो जाएगा। क्या तीन की वैल्यू चौबीस है तो एक की वैल्यू आठ हो जाएगी। अगर एक की वैल्यू आठ हो चुकी है तो आरंभ में इस समूह में लड़के तथा लड़कियों की कुल संख्या क्या होगी? तो लड़के और लड़कियों की संख्या तेरह की वैल्यू पूछना चाह रहा है। अगर एक बराबर आठ है तो तेरह बराबर कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे तेरह अट्ठे एक सौ चार हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा मेरे दोस्त? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 आप लोगों के सामने है। ठीक है, हाँ बेटा लास्ट में स्कोर अपना भी बता देना, स्कोर अपना भी बता देना। इंडिया का तो 230 आपने बना दिया है। ठीक है, अपना भी स्कोर बता देना कि आपका स्कोर कितना रहा है। और मैं आप लोगों से पूछूं कि मेरे दोस्त अगर आपका स्कोर अस्सी पचासी परसेंट से कम रहा है तो मेरे दोस्त फिर आप भूल जाना, है ना, फिर आप भूल जाना, फिर तो कोई चमत्कार ही आपको ले जा सकता है दूसरी तरफ, क्योंकि आपने उस टाइम पे पढ़ाई की ही नहीं है जिस टाइम पे पढ़ने की आवश्यकता थी। उस टाइम आप फाइनल स्कोर देखने में लगे हुए हैं, ठीक है। हाँ चलिए आगे आ जाइए। क्वेश्चन ने कहा है, भाई चलाना इस एसी को। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है ए बी और सी तीन बॉक्स हैं, ए बी और सी तीन बॉक्स आप लोगों को दिए हुए हैं, जिसमें तीन पांच सात के अनुपात में कंचे हैं। इन तीनों में दे रखे हैं तीन पांच सात के अनुपात में कंचे दे रखे हैं, और कंचों की कुल संख्या पिछहत्तर है। अच्छा, मेरे हिसाब से कंचों की संख्या पांच और तीन आठ और सात पंद्रह, और उसने कितनी दी है पिछहत्तर, तो एक पार्ट की वैल्यू पिछहत्तर बटे पंद्रह यानी एक पार्ट की वैल्यू पांच आ जाएगी। अगर एक पार्ट की वैल्यू पांच है तो तीन पार्ट की वैल्यू पंद्रह होगी। अगर एक पार्ट की वैल्यू पांच है तो पांच पार्ट की वैल्यू पच्चीस होगी। एक पार्ट की वैल्यू पांच है तो सात पार्ट की वैल्यू पैंतीस हो जाएगी। क्या टोटल पिछहत्तर कंचे जो है ऐसे ऐसे बॉक्स में होंगे, होंगे या नहीं? अब आगे सुनना। यदि तीन कंचे बी से ए में स्थानांतरित किए जाते हैं, यहां से तीन कंचे उठाए और यहां तीन कंचे भेज दिए, यहां अट्ठारह बच गए, और यहां से तीन कंचे गए हैं, यहां बाईस बच गए, और यहां मेरे दोस्त पैंतीस ही हैं। और पांच कंचे सी से बी में स्थानांतरित किए जाते हैं, पांच कंचे यहां से घटाओगे तीस हो जाएंगे, पांच कंचे यहां बढ़ेंगे सत्ताईस हो जाएंगे, और यहां मेरे दोस्त अट्ठारह ही रहेंगे। तो कंचों का नया अनुपात वो पूछना चाह रहा है, तो तीन छिंग अठारह, तीन नाम सत्ताईस, तीन ढाई तीस, सवाल का जवाब छह नौ दस हो जाएगा। सवाल का जवाब कितना हो जाएगा? छह नौ दस। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को बता दूं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को बता दूं मेरे दोस्त, सबसे पहले एक छोटी सी बात सुन लीजिए। अगर मैं आप लोगों से कहता हूं, अगर मैं आप लोगों से कहता हूं ये पृथ्वी है दोस्त, पृथ्वी, इस पृथ्वी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया है। ये उत्तरी गोलार्ध है, नॉर्थर्न हेमिस्फीयर है, ये दक्षिणी गोलार्ध है, ये साउथर्न हेमिस्फीयर है। बेटा दोनों बराबर बटे हुए हैं, इसलिए इनका Ratio एक Ratio एक होगा, ठीक है। अगर मैं यहां से बात करता हूं, ये है बच्चा पूरी अर्थ है, पूरी अर्थ आप लोगों के सामने अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। कभी भी मैं आपसे अर्थ और अर्थ और नॉर्थर्न, पहले मैंने आपसे पूछा नॉर्थर्न हेमिस्फीयर और साउथर्न हेमिस्फीयर का रेशो क्या होगा, तो आप कहेंगे दोनों का रेशो एक एक होगा। ये बात आपके समझ में आ गई। लेकिन मैंने आपसे एक तरफ कहा नॉर्थर्न हेमिस्फीयर और अर्थ का रेशो क्या होगा, तो आप कहेंगे नॉर्थर्न हेमिस्फीयर तो एक पार्ट है, अर्थ जो है ये पूरी है, यानी एक और एक मिला के दो पार्ट है। अगर मैंने आपसे पूछा साउथर्न हेमिस्फीयर और अर्थ का रेशो आपसे पूछा, तो साउथर्न हेमिस्फीयर तो एक पार्ट है और अर्थ जो है पूरी है, एक और एक दो पार्ट है। अब एक बार मुझे बता दो अर्थ और साउथर्न हेमिस्फीयर का रेशो क्या होगा, जल्दी से बता दो। अर्थ कितनी पूरी, यानी एक और एक दो पार्ट, और साउथर्न हेमिस्फीयर कितनी एक, यानी इसका रेशो टू वन हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये बात समझ में आ गई? अब देखो मेरे दोस्त, सामने आपके ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहना क्या चाहता है आप लोगों से? क्वेश्चन महोदय कहना चाहते हैं संपूर्ण पृथ्वी पर थल और जल का अनुपात दिया हुआ है। थल यानी लैंड और जल यानी जल यानी वाटर, तो इसका मतलब इन दोनों का रेशो एक तीन दिया हुआ है। कहां पर? पृथ्वी पर बेटा, संपूर्ण पृथ्वी पर। आगे कहा है उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध पर नॉर्थर्न हेमिस्फीयर पर यह अनुपात दो पांच दिया हुआ है, तो आपसे दक्षिणी गोलार्ध पर पूछा है। अच्छा एक बात मुझे बता दीजिए, बस छोटी सी बात बता दीजिए कि पृथ्वी और नॉर्थर्न हेमिस्फीयर का रेशो क्या होता है? पृथ्वी दो पार्ट होता है और नॉर्थर्न हेमिस्फीयर एक पार्ट होता है, यानी इन दोनों का रेशो जो होना चाहिए था वो दो एक के अनुपात में होना चाहिए था। एक बार ये देख लो क्या इन दोनों का रेशो दो एक के अनुपात में है। तो आपने इन दोनों को जोड़ा तो आपको पृथ्वी पर टोटल थल और जल मिला के चार पार्ट नजर आए। आपने इन दोनों को जोड़ा तो आपको नॉर्थर्न हेमिस्फीयर पे सात पार्ट नजर आए। ये तो रेशो चार सात है, बनाना कितना था? दो एक बनाना था। जब भी एक रेशो को दूसरे रेशो में बदलना हो तो सबसे पहले इनको बराबर करते हैं। बराबर करने का तरीका क्या है? इस सात की गुणा ऊपर करिए, इस चार की गुणा नीचे करिए, क्या ये बराबर हो चुके हैं? सात की गुणा यहां करी है तो सात की गुणा दोस्त यहां कर दीजिए, चार की गुणा यहां करी है तो चार की गुणा यहां कर दीजिए, क्या ये बराबर हो चुके हैं? जैसे ही ये बराबर होते हैं, इसे दो एक के अनुपात में बनाने के लिए यहां दो की गुणा करो, यहां एक की गुणा करो, क्या आप पाओगे कि ये दो एक का रेशो बन चुका है? तो बच्चा दो की गुणा यहां कर दो, दो की गुणा यहां कर दो और एक की गुणा यहां करोगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है, क्वेश्चन ने कहा है दक्षिणी गोलार्ध पे बताना है, तो बेटा पृथ्वी में से उत्तरी गोलार्ध को घटा दोगे तो दक्षिणी गोलार्ध आपको मिल जाएगा। तो सात दूनी चौदह, चौदह में से आठ जाएगा तो छह बचेगा। सात तिया इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस में से बीस जाएगा, बयालीस में से बीस जाएगा तो बाईस बचेगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, तीन रेशो ग्यारह हो जाएगा। अगर दक्षिणी गोलार्ध पे मैं थल और जल का रेशो पूछूं तो सवाल का जवाब तीन ग्यारह हो जाएगा। एक बार थम्स अप करेंगे कितने बच्चों को ये बात समझ में आ गई है। वो अगला क्वेश्चन जो है भाई ऊपर करना। <laughs> अनुराग सिंह जी कह रहे हैं पेट के पेपर में तो सर RWA का पढ़ाया हुआ नहीं आया बिल्कुल भी। किसका पढ़ाया हुआ आया है, किसका पढ़ाया हुआ आया है बच्चे? ऐसा नहीं कह सकते, ऐसा नहीं कह सकते। मैं मानता हूं अच्छे लेवल का पेपर पूछा गया है, बहुत अच्छे लेवल का पेपर पूछा गया है, लेकिन मेरे दोस्त अभी भी दस बारह स्क्रीनशॉट तो मैं देख के आया था जो आपको एज इट इज क्वेश्चन कराए हुए थे आ, आ, अजीत सर ने, हिस्ट्री और पॉलिटी मिला के मतलब सात आठ क्वेश्चन मैंने देख लिए थे आराम से। तो ऐसा तो नहीं कह सकते, पर हार्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं। मोस्टली पार्ट ऐसा था जो आपको अलग लगा होगा, जो आपकी गिरफ्त से परे होगा। तो मोस्टली पार्ट जब गिरफ्त से परे होता है तब ऐसा ही लगता है कि कुछ नहीं आया। और मेरे दोस्त ये पेपर जो था उस हिसाब का था ही नहीं जिस हिसाब का एंट्रेंस एग्जाम होता है। जिस हिसाब का एंट्रेंस एग्जाम होता है उस हिसाब का था। ये किसी भी तरीके से कंपटीशन का पेपर था ही नहीं, किसी भी तरीके से। मैं तो ये कह रहा हूं कि जिन्होंने पेपर बनाया है अगर वो ही इतने टाइम में सॉल्व कर दें तो मैं मान जाऊं, वो ही इतने टाइम में सॉल्व नहीं कर पाएंगे तो बच्चा कहां से सॉल्व कर पाएगा। मैं तो ये भी कहता हूं कि वही जो जिस, जिसने पेपर बनाया है वो कैलसी लेके अकेला बैठ जाए और उस पेपर को इतने टाइम में सॉल्व करके दिखा दे। ठीक है, गांधी जी ने लंगोट कब बांधी थी बताओ, ये क्वेश्चन है। गांधी जी ने लंगोट कब बांधी थी? भैया जब अजीब और गरीब क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इस क्वेश्चन को करके आप लोग मुझे दिखा दो क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है।
चलिए फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्धों पर भूमि और जल का अनुपात क्या है। अगर मैं भूमि और जल की बात करता हूं, दोनों जगह भूमि और जल की बात करता हूं मेरे दोस्त, तो भूमि और जल का अनुपात दो सात दिया है, कहां पे? नॉर्थर्न हेमिस्फेयर पे। और साउथर्न हेमिस्फेयर पे Ratio क्या दिया है? पांच और तेरह। क्या नॉर्थर्न और साउथर्न का Ratio एक Ratio एक होता है, यानी दोनों को बराबर करना होगा। अगर मैं यहां देखूं इनको जोड़ के नौ आ रहा है, यहां देखूं इनको जोड़ के अट्ठारह आ रहा है, क्या ये दोनों बराबर हैं? तो आपने कहा ना जी ना, दोनों बराबर नहीं है। तो मेरे दोस्त दोनों को बराबर कर दो, दो की गुणा यहां, तो दो की गुणा आप पूरे Ratio में ही कर दो। कर दी क्या? अब उसने पूछा है पूरी पृथ्वी पर भूमि और जल, यानी नॉर्थर्न और साउथर्न को जोड़ दोगे तो पूरी पृथ्वी पर जल आ जाएगा। भूमि दो और दो चार और पांच नौ, सात दूनी चौदह और तेरह सत्ताईस हो जाएंगे। यानी कि पूरी पृथ्वी पर और जल और जल और भूमि और जल का Ratio क्या आ जाएगा? एक Ratio तीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा मेरे दोस्त? एक Ratio तीन इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। Next question, Delhi police previous year question तैयार है? दिल्ली पुलिस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन क्या आप लोग तैयार हैं? फटाफट मुझे बताइए क्या आप लोग तैयार हैं Delhi police previous year question तैयार हैं तो दिलों से स्वागत किया जाए। हाँ हम तैयार हैं। मैं भी तो देखूं कि कितनी जल्दी जल्दी आप लोग आंसर देंगे। Delhi police previous year question का काम ही खत्म कर देंगे अगले 20 से 25 मिनट में, आधे घंटे में मैक्सिमम में हम लोग काम खत्म कर देंगे दिल्ली पुलिस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का। बच्चे आप भी अगर देखोगे तो हर कोई कहेगा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जरूर करके जाओ। मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ साथ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो इस साल पूछे गए हैं किसी एग्जाम में वो क्वेश्चंस भी करा रहा हूँ, और प्रीवियस तो साथ के साथ करा ही रहा हूँ। तो मेरे दोस्त फिर आप समझ सकते हो कि इससे बेहतरीन रिवीजन आप लोगों का हो ही नहीं सकता। चलिए बहुत शानदार। इसमें प्लस क्यों किए? इसमें प्लस इसलिए किए क्योंकि पृथ्वी तब बनेगी जब नॉर्थर्न और साउथर्न जुड़ेगा। उसमें माइनस इसलिए किए, उसमें माइनस इसलिए किए क्योंकि पृथ्वी में से उत्तरी को घटाओगे तो दक्षिणी बचेगा, है ना भाई। पूरी पृथ्वी है, इसमें से उत्तरी घटा दो तो दक्षिणी बच जाएगा। पूरी पृथ्वी बना, बनानी है तो उत्तरी और दक्षिणी को जोड़ दो तो पूरी पृथ्वी बन जाएगी। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने की जरूरत है, ठीक है भाई। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। ये रहा पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? एज के क्वेश्चन कराओ। <laughs> एज के क्वेश्चन करा दूंगा, छोड़ूंगा थोड़ी ना। आज नहीं होंगे तो फिर कभी होंगे, फिर कभी होंगे, ठीक है।
देखिए ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा सा हमें ट्रिकी अप्रोच लगानी होती है। अगर हम ऐसे ही सॉल्व करने बैठ जाएंगे तो दोस्त हम लोग सेट नहीं बैठा पाएंगे चीज़ों को। जब हमने ये चीज़ देखी तो सबसे पहले आज मैं ऐसी चीज़ बताता हूं आपको कि आप ऐसे क्वेश्चन में हमेशा राइट हैंड साइड को सबसे पहले देखना। आप देखोगे कि पहले और आखिरी को जोड़ के बीच वाले के बराबर आ रहा है, दो और एक तीन, ये तीन के बराबर आ रहा है। तो आपने क्या किया, पहले और आखिरी को जोड़ दिया, यानी x plus y minus z, और इसमें आखिरी को जोड़ दिया two x plus z minus w, और ये किसके बराबर लिख दिया, ये तीसरे के दूसरे के बराबर लिख दिया y minus z plus two w के बराबर लिख दिया। क्या लिख दिया भाई, लिख सकते हैं दो और एक तीन, तीन बराबर तीन के तब होगा जब पहला और आखिरी को जोड़ के इसके बराबर लिख देंगे। ठीक है भाई, अब देखना थोड़ी सी ध्यान से समझना क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। अब यहां से काटा पीटी मचाइए, थोड़ी सी कट सकता है, जेड से जेड उड़ा दीजिए। ठीक है भाई, टू एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, है। वाई से वाई उड़ा दीजिए, यहां से देखेंगे जेड, डब्लू उधर जाएगा, इधर जेड बचेगा, डब्लू उधर जाएगा, टू डब्लू और एक डब्लू थ्री डब्लू हो जाएगा। तो सब कुछ लिख चुका हूं, ये आपके सामने वैल्यू आ सकती है। आपसे पूछा है five W, five W minus common लीजिए, ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस जेड और नीचे दिया हुआ है थ्री डब्लू। ठीक है, थ्री एक्स प्लस जेड की वैल्यू थ्री डब्लू यहां रख दीजिए, पांच डब्लू में से तीन डब्लू जाएंगे तो दो डब्लू ऊपर बचेंगे और नीचे कितना बचेगा, तीन डब्लू दिया हुआ है। डब्लू से डब्लू उड़ाओ, आंसर कितना पाओ, दो बटे तीन पाओ। ऑप्शन कौन सा पाओ, ऑप्शन सी पाओ। अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ जाओ, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ जाओ। ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने करे हुए हैं। ठीक है भाई, ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने करे हुए हैं। फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल। हाँ भैया जेड ही है, वो जेड ही माना है मैंने, ये जेड ही माना है मैंने, देखो ना जेड माना है, ये ना जेड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, क्वेश्चन नंबर बत्तीस आप लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। सर प्लीज मेरी बात सुन लो, पार्टनरशिप के क्वेश्चन <laughs> हाँ कराऊंगा। दो संख्याएं पांच आठ के अनुपात में है, यदि पहली संख्या में से पंद्रह घटाया जाता है, दो संख्याएं किस Ratio में दी हुई हैं, पांच आठ के अनुपात में से, पहली संख्या में से पंद्रह घटाया और दूसरी संख्या में अट्ठारह जोड़ दिया, ठीक है, तो अनुपात एक तीन हो जाता है। क्या क्रॉस मल्टीप्लाई लगा दोगे, अट्ठारह एकम अट्ठारह होगा, उसमें से घटाना है कम वाला, ये माइनस है तो कम वाला होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस घटा दो माइनस में, ये किसके बराबर आएगा? पांच तिया पंद्रह, आठ एकम आठ, पंद्रह में से आठ के बराबर आ जाएगा। आएगा क्या? यहां आप देखोगे ये सात आएगा, अट्ठारह और पैंतालीस कितना हो जाएगा? तिरसठ हो जाएगा। तो एक पार्ट की वैल्यू जो है वो नौ के बराबर आ जाएगी। बता पूछना क्या चाहता है मेरे दोस्त? दोनों संख्याओं के बीच अंतर पूछना चाहता है, यानी तीन पार्ट की वैल्यू पूछना चाहता है। तो सवाल का जवाब कितना हो जाएगा? सत्ताईस इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर तैतीस। क्वेश्चन नंबर तैतीस आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है तीन संख्याओं का अनुपात चार तीन सात है तथा उनके वर्गों का योग। बेटा वर्ग करना, पहले इस संख्या को फोर ए मान लो, दूसरी संख्या को थ्री ए मान लो, तीसरी संख्या को सेवन ए मान लो। ए मानने का रीजन जस्ट आप लास्ट में पूछेंगे वर्गमूल क्यों किया है, तो इस वजह से ए माना है मैंने बच्चे। ठीक है, अब इनके वर्गों का योग यानी इसका वर्ग करेंगे सोलह ए स्क्वायर, इसका वर्ग करेंगे नौ ए स्क्वायर और इसका वर्ग करेंगे तो उनचास ए स्क्वायर आएगा। क्या इनका वर्गों का योग जो दिया है वो छह सौ छियासठ आप लोगों को दिया हुआ है? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल दिया हुआ है। अब आ जाइए यहां, सोलह और नौ पच्चीस, पचास और पच्चीस पिछहत्तर, लेकिन एक कम है, ये चौहत्तर ए स्क्वायर हो जाएगा। और यहां क्या है? छह सौ छियासठ है। तो अगर मैं चौहत्तर को यहां से हटाऊं यहां ले जाऊं, चौहत्तर को यहां से हटाता हूं यहां ले जाता हूं, दो से काटेंगे, दो तिया छह, दो तिया छह, दो तिया छह, दो तिया छह, दो सत्ते चौदह हो जाएगा। तो अगर मैं यहां से देखूं मेरे दोस्त, सैंतीस से ये नौ बार कट जाएगा, तो स्क्वायर है उधर स्क्वायर रूट लग जाएगा, नौ का वर्गमूल तीन होता है, तो क्या ए की वैल्यू तीन आ जाएगी? ठीक है, क्वेश्चन ने कहा है तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी का मान क्या है, यानी वो सात ए की वैल्यू पूछ रहा है। ए बराबर तीन, तो सात ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ए की जगह तीन रख दीजिए, सात तिया कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? इक्कीस हो जाएगा। तो option number A is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। सर प्लीज कंप्यूटर की क्लास भी है, क्या आप लोगों ने रीजनिंग की क्लास में कहा था सर प्लीज छोड़ दो मैथ की क्लास भी है? <laughs> क्या आप लोगों ने कहा था सर प्लीज छोड़ दो मैथ की क्लास भी है? बेटा चौहत्तर कैसे आया, जोड़ लो ना, इन सबको जोड़ोगे चौहत्तर ही तो आएगा। नहीं कहा था ना, तो फिर मेरी क्लास में कंप्यूटर की क्यों बोल रहे हो? हैं? मेरी क्लास तो ये पहले से ही आ रही है, पहले से ही चलती आ रही है, मानते हो या नहीं?
चलिए, आज लाइक की संख्या बेहद कम है, बेहद कम, जिसे कह देते हैं बेहद कम है, है ना। 20 क्वेश्चन तो अभी पार्टनरशिप के बचे हुए हैं, 10 क्वेश्चन जो हैं अभी एज के बचे हुए हैं और 7-8 क्वेश्चन जो हैं अभी इसके भी बचे हुए होंगे। चलिए, 6060 को एबीसी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है। टोटल रकम कितनी है? 6060। किसमें बांटनी है? एबीसी के बीच बांटनी है। इस प्रकार बांटा जाता है कि यदि ए के हिस्से में से 15 रुपए, बी के हिस्से में से 20 रुपए और सी के हिस्से में से 25 कम कर दें। अगर ए के हिस्से में से 15 और बी के हिस्से में से 20 और सी के हिस्से में से 25 कम करें, यानी 25 और 15 40 और 20 60 रुपए कम करें, तो अगर कम करने के बाद की राशि मैं आपसे पूछूं तो क्या कम करने के बाद इन तीनों के पास 6000 रुपए बचे होंगे? आया ना? तो उसने ये कहा है उनके हिस्सों का अनुपात 5 7 8 हो जाता है, यानी कम करने के बाद उनके पास जो पैसे बचते हैं वो 5 7 8 के अनुपात में बचते हैं। तो आपके हिसाब से कम करने के बाद उनके पास कितनी राशि बच रही है? 20 रुपए, 8 7 15 और 5 20। और कम करने के बाद राशि होनी कितनी चाहिए? 6000। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 300। तो उसने कहा है सी की मूल हिस्सेदारी कितनी थी, कम करने के बाद सी को 8 रुपए बचे हैं सी के पास, तो कम करने के बाद ही 2400 रुपए बच रहे हैं। तो कितने कम हुए हैं? 25 रुपए कम हुए हैं, यानी शुरुआत में उसे 25 रुपए और मिले होंगे। तो क्या शुरुआत में उसके पास 2425 रुपए रहे होंगे? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन जैसा मैंने अभी 34 आप लोगों को कराया था। फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन ने कहा है 7560 की एक धनराशि को एबीसी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है, यदि उनके हिस्सों में 400 रुपए, 300 रुपए, 260 रुपए कम कर दिए जाएं, 400, 300, 700, 2, 960 रुपए कम कर दो, 7560 रुपए टोटल बट रहे थे, उसमें से 960 कम कर दिए, तो क्या अभी भी उनके पास जो है वो 6600 रुपए बचे होंगे? अब क्वेश्चन ने कहा है जी अब उनके पास जो बचते हैं वो 4 2 5 के रेशो में बचते हैं। तो मेरे दोस्त अब मेरे हिसाब से कितने बच रहे हैं? 4 और 2 6 और 5 11। उसने कहा है उनके पास 6600 बचते हैं, क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो 600 आ जाएगी?
तो क्वेश्चन ने कहा है बी की मूल हिस्सेदारी, तो दो पार्ट की वैल्यू कितनी आएगी, 1200 आ जाएगी। 1200 कम करने के बाद बचे हैं, तो कम करने से पहले कितने होंगे, मूल हिस्सेदारी पूछ रहा है तो 300 और जोड़ दो, तो कम करने से पहले 1500 रुपए उसके पास होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बताओ फटाफट। क्वेश्चन नंबर अगला, क्वेश्चन नंबर अगला क्या कहता है, क्लास कब तक चलेगी, सात बजे तक, सात बज के दस मिनट तक क्लास चलेगी, ठीक है। जलेबी खा लीजिए सर जी सिलेक्शन पे, जब सिलेक्शन लेके आओगे, जलेबी लेके आओगे तब खाऊंगा जलेबी। और जलेबी क्या, फिर तो मीठे में कुछ भी ले आना दोस्त, है ना, फिर तो मैं कहाँ छोड़ने वाला हूँ। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। और जब खुशी में होता हूँ तब तो बहुत ही खाता हूँ, बहुत। आवाज़ चेक करो, देखिए भाई आवाज़ में क्या स्थिति बढ़िया चल रही है। कैदी टेक्निकल महोदय जी जी आवाज़ बड़ी कातिल चल रही है। <laughs> चलिए भाई देखिए एक बार समझिए, एबीसी अपने टेलीफोन के बिल का भुगतान तीन पाँच सात के अनुपात में करने के लिए सहमत होते हैं, यानी तीनों जो भुगतान करेंगे वो तीन पाँच सात के अनुपात में भुगतान करेंगे। ए पहले माह के बिल पर 400 का भुगतान करता है, बी दूसरे माह के बिल पर 560 का भुगतान करता है तथा सी तीसरे माह के लिए 840 का भुगतान करता है। यानी टोटल कितना भुगतान हो गया, 400 और 560 960, 960 और 40 हजार, 1800 रुपए का टोटल भुगतान हुआ है। और उन्हें करना किस रेशो में था, उन्हें करना इस रेशो में था, यानी सात और पांच बारह और तीन, उन्हें पंद्रह रुपए का भुगतान करना था। तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आएगी, पंद्रह एकम पंद्रह, क्या एक पार्ट की वैल्यू 120 आ जाएगी, यानी कि 120 तिया इसे 360 रुपए करना था, 120 पंजे इसे 600 रुपए करना था और 120 सत्ते इसे 840 रुपए करना था। ठीक है भैया, क्वेश्चन ने कहा है खाते के समायोजन के लिए, मतलब खाते को बंद करने के लिए बी को कितनी धनराशि का भुगतान करना होगा। देखो इसने भी अपने हिस्से के 840 कर दिए हैं, ए ने भी 40 रुपए कम दिए हैं, बी ने कितने दिए हैं, 600 रुपए दिए हैं। 120 पंजे 600 हो जाएगा, 120 पंजे 600 हो जाएगा। तो इसने बी दूसरे माह के बिल के लिए, ओहो बी को देने थे 600, देख लो कर रहा है ना गड़बड़ बी, बी गड़बड़ कर रहा है, छह सौ रुपए देने थे और बी ने दिए हैं पांच सौ साठ, जबकि ए को तीन सौ साठ रुपए देने थे, ए ने दे दिए चार सौ रुपए, यानी ये चालीस घाटे में जा रहा है और ये चालीस फायदे में जा रहा है। तो मेरे दोस्त क्यों नहीं कर रहा चालीस रुपए का भुगतान? जब चालीस रुपए का भुगतान करेगा तभी तो तेरा मामला सेट होगा, क्योंकि तुझे छह सौ रुपए देने हैं और दे तू पांच सौ साठ रहा है, तो चालीस रुपए कौन देगा? तू देगा। तो भैया चालीस रुपए दे और खाते को बंद करा, यानी ऑप्शन नंबर डी। चालीस रुपए दे और खाते को बंद करा, यानी ऑप्शन नंबर डी। क्या इस क्वेश्चन में आप मुझे पेन टेकने का मौका दोगे? क्या आप इस क्वेश्चन में मुझे पेन टेकने का मौका दे दोगे? हाँ, नेट की बैंड बज गई है, इसीलिए मैंने आपसे पूछा था क्लास में आके। कोई दिक्कत नहीं है मेरे दोस्त, लाइब्रेरी छोड़ मत देना, लाइब्रेरी का पैसा वसूल करना है पूरा, ठीक है, पूरा पैसा वसूल करना है लाइब्रेरी का। देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, जब x को 6, 12, 18 और 28 में प्रत्येक में जोड़ा जाता है, भाई जोड़ या घटा मुझे मतलब नहीं है, मेरा काम है पहले में आखिरी की गुणा करना। आठ छिंग अड़तालीस को आठ हासिल चार, छह दूनी बारह और चार सोलह हो जाएगा। अठारह दूनी छत्तीस को छह, अठारह दूनी छत्तीस को छह हासिल तीन, अठारह एकम अठारह और तीन इक्कीस हो जाएगा। घटा दो, सोलह में से आठ गए आठ बचेगा, दस में से छह गए चार, अंतर आएगा अड़तालीस। अट्ठाईस और छह कितना हो जाएंगे? चौंतीस हो जाएगा। अट्ठारह और बारह कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा, अंतर आएगा चार। ठीक है, इस अंतर को इससे डिवाइड कर दो तो x की वैल्यू बारह हो जाएगी। बारह जोड़ने के बाद ये समानुपात में हो जाएंगी। उसने क्या कहा है? उसने ये कहा है भैया इन दोनों का रेशो पूछ रहा है, तो बारह पंजे साठ में से आठ जाएगा तो बावन बचेगा, और बारह और चार सोलह, चार से काटेंगे तेरह बार और चार से काटेंगे चार बार, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अरे कैसे ना चल रहा है ये?
घर से पढ़ते हो तो बहुत अच्छी बात है, अब आप साउंड लिखने लगोगे, बहुत देर तक साउंड लिखोगे, अब voice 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 लिखना चालू करोगे, वॉइस, हाँ मुझे पता था साउंड लिखना चालू करोगे। चलो आज तो फिर भी कमी है, एक ने ही लिखा है साउंड। सब लाइब्रेरी में नहीं होते भैया, बिल्कुल सहमत हूँ आपकी बात से। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। घर भी हो तो थोड़ा सा एक छोटा पैक ले लो, छोटा पैक मतलब वो वाला छोटा पैक नहीं, रिचार्ज का छोटा पैक है ना, वो ले लो मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए, मम्मी बोल रही हैं अपने हाथों से मीठा खिलाओगे अगर मेरे बच्चे का सिलेक्शन हो गया। पढ़वाओ भी पढ़वाओ, मीठे का मामला पर कमेंट पढ़वाओ, कमेंट पढ़वाओ। क्या अबे नीचे दिखाओ, नहीं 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 नहीं, ऊपर करो, ऊपर ऊपर, हाँ ये यही। सर मम्मी बोल रही हैं अपने हाथों से मीठा खिलाओगे अगर मेरे बच्चे का सिलेक्शन हो गया तो। मम्मी किसको बोल रही हैं? मम्मी मुझे अपने हाथों से खिलाएंगी या मुझे तुम्हें खिलाना होगा, ये क्लियर कर दो बेटा। वैसे मम्मी कह रही होंगी कि हाँ अपने ही हाथों से मुझे खिलाएंगी, है ना भैया, माँ तो माँ होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है मेरे दोस्त, ए और बी की आय का अनुपात इतना है, ए और बी की आय का अनुपात कितना है। ये ए है और ये बी है, इनकम का रेशो पूछ रहा है, इनकम का रेशो दे रहा है पांच और आठ, ठीक है। उनके खर्च का अनुपात, उनके एक्सपेंडिचर का रेशो एक दो आप लोगों को दिया हुआ है। यदि बी के खर्च का 80 परसेंट, इसका 80 परसेंट ए के आय के बराबर हो, इसके आय के बराबर हो। भाई साहब देखना, बड़ा एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपको बताता हूं। बी के खर्च का 80 परसेंट जो है, बी के खर्च का 80 परसेंट जो है, बी के खर्च का 80 परसेंट ए के खर्च के बराबर है। अच्छा, किसी का 80 परसेंट आप जानते हो, आप जानते हो कि 100 का 80 परसेंट अस्सी होता है, यही होता है मेरे दोस्त। तो अगर मैं कैसे ही इस वैल्यू को 100 बना दूं, मैंने 50 की गुणा कर दी तो रेशो को सेम करने के लिए 50 की गुणा करनी पड़ेगी। तो इसका खर्चा 100 रुपए है, मुझे इसके खर्चे के 80 परसेंट के बराबर इसकी आय करनी है, तो क्या 80 करना है इसको? इसे 80 करने के लिए 16 की गुणा करनी होगी। क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम। क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम। क्वेश्चन कहना चाह रहा है ए और बी की बचतों के बीच अनुपात, 80 रुपए कमाए थे, 50 रुपए उड़ा दिए तो 30 रुपए बचाए होंगे। सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस रुपए कमाए थे, 100 रुपए उड़ा दिए तो 28 रुपए बचाए होंगे। रेशो क्या आ जाएगा? पंद्रह चौदह, यानी उनकी सेविंग का रेशो कितना आ जाएगा? तो आप कहेंगे पंद्रह चौदह उनकी सेविंग का रेशो आ जाएगा। पंद्रह चौदह उनकी सेविंग का रेशो आ जाएगा। नहीं, ऐसे नहीं बेटा।
<laughs> चलिए बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट आगे की तरफ हम लोग चलते हैं मेरे दोस्त। नहीं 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 बेटा मेरी बात समझो, क्वेश्चन ने कहा है कि इसके खर्चे का 80 परसेंट है ये, तो 80 परसेंट कैसे करके इसे 100 बना लो, 100 का 80 परसेंट इसे 80 बना लेना, तो इसे 100 बनाने के लिए 50 की गुणा, तो यहाँ भी 50 की गुणा, इसे 80 बनाने के लिए 16 की गुणा, 16 की गुणा, इनकम में से एक्सपेंडिचर घटाओगे तो सेविंग ही तो आएगी। तो रेशो आ चुका है मेरे दोस्त पंद्रह चौदह। फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर उनतालीस क्या कहना चाहता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, कल जो है, कल मेरे दोस्त, कल जो है वो परसेंटेज होगा। देखिए आज तो मैंने भी, मैंने मैथ में कमाल कर दिया, मॉक में हमेशा करोगे बेटा, अगर मन से पढ़ोगे तो हमेशा करोगे कमाल, हमेशा। <laughs> सर आज पैक की बात आ गई तो हो जावे एक पटियाला। वाह मेरे दोस्त, अब पहला कमेंट देखने को मिला है तेरा Ankit खटाना। मुझे <laughs> मुझे जो है वो लगभग लगभग दो घंटे हो गए तेरा कमेंट नहीं देखने को मिला। लेकिन वो है ना, जब बात हो अपने काम की तो हमें निकल के बाहर आना चाहिए। जब बात चली हमारे पैक की तो हम पे रुका नहीं गया, फिर फिर हमें बाहर आना ही होगा। <laughs> चलिए बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है ए और बी की आय का अनुपात जो है वो चार सात है। मेरे दोस्त दो लोग हैं ए और बी, इनकी इनकम का रेशो कितना दिया हुआ है तीन सात, तीन सात नहीं चार सात दिया हुआ है, ठीक है। उनके खर्च का अनुपात, उनके खर्च का अनुपात एक दो दिया हुआ है। उनमें से प्रत्येक अड़तालीस सौ रुपये बचाता है। क्या आप एलिगेशन लगा दोगे? एलिगेशन नहीं, क्रॉस मेथड। इसकी गुणा इसमें छियानवे सौ, इसमें इसकी गुणा इसमें छियानवे में सौ में से अड़तालीस सौ जाएगा, अड़तालीस सौ बचेगा। यहां देखिए चार दूनी आठ, सात एकम सात, आठ में सात गया, एक बचेगा। तो उसने कहा बी की आय कितनी है, वो सात पार्ट की वैल्यू पूछना चाह रहा है। तो आठ सत्ते छप्पन को छह हासिल पांच, सात चौक अट्ठाईस और पांच तैतीस हो जाएगा। क्वेश्चन का जवाब तैतीस छह सौ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस आप लोगों के सामने है। फटाफट से मुझे बताइएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? ए और बी का वेतन इतना है दोस्त मेरे, ए और बी का वेतन कितना दिया है? ए और बी का वेतन दिया हुआ है तीन और पांच, ठीक है। यदि प्रत्येक का वेतन सत्तर हजार रुपये बढ़ जाता है तो नया अनुपात पांच छह हो जाता है, नया अनुपात पांच छह हो जाता है।
प्रत्येक का वेतन बढ़ाया कितना है? सत्तर हजार बढ़ाया है। अब मेरे दोस्त या तो आप या तो आप इसे क्रॉस मेथड से कर लो, प्रत्येक का वेतन सत्तर हजार बढ़ाया है, या तो आप इसे क्रॉस मेथड से कर लो या फिर इसे डिफरेंस मेथड से कर लो। चलो क्रॉस चल रहा है, क्रॉस से ही चलने देते हैं। सात छिंग कितना हो जाएगा? बयालीस हो जाएगा और सात पंजे पैंतीस हो जाएगा, यानी कि चार लाख बीस हजार में से सात पंजे पैंतीस, तीन लाख पचास हजार को घटा देंगे तो वो किसके बराबर? छह तीन अट्ठारह, पांच पंजे पच्चीस, पच्चीस में से अट्ठारह गया तो सात के बराबर आ जाएगा। तो अगर मैं आपसे कहूं सात बराबर यहां चार लाख बीस में से तीन लाख पचास हजार जाएंगे तो सत्तर हजार बच जाएगा, इतना ही बचेगा मेरे दोस्त, पचास, ठीक है। तो सात बराबर एक पार्ट की वैल्यू दस हजार आ जाएगी। तो क्वेश्चन ने कहा है ए का वर्तमान वेतन कितना है, तो बेटे दोस्त मेरे पुराना वेतन निकाल लो पहले, एक बराबर दस हजार तो तीन बराबर कितना हो जाएगा? तीस हजार। यानी शुरुआत में वेतन तीस हजार होगा, लेकिन वो अब का वेतन पूछ रहा है जब सत्तर हजार बढ़ा दिए गए हैं, तो क्या ए का अब का वेतन जो है वो एक लाख आएगा? ए का अब का वेतन जो है वो एक लाख आएगा। लेकिन आप लोगों ने भारी मिस्टेक की है, भारी मिस्टेक नहीं, ऑप्शन ने भी भारी मिस्टेक की है। ए और बी का वेतन क्रम से तीन पांच के अनुपात में है, तो एक बराबर किसके आया है? दस हजार के आया है। तो बेटा शुरुआत का वेतन तीन पांच के अनुपात में है, तो एक बराबर दस हजार तो तीन बराबर किसके होगा? तीन बराबर तीस हजार के हो जाएगा। अच्छा, तीन बराबर तीस हजार के हो जाएगा। तो उसने कहा है नया अनुपात पांच छह हो जाता है, ऐसे नहीं पचास हजार हो जाएगा, पचास हजार हो जाएगा क्वेश्चन के हिसाब से। एक्सपेंडिचर वाला नहीं करेंगे। अच्छा ये क्या मिटा दिया, पचास हजार हो जाएगा। तीन हजार तीस हजार तो होगा बेटा शुरुआत वाला वेतन, तीन की वैल्यू पूछ रहा है, एक बराबर दस हजार तो तीन बराबर तीस हजार, एक बराबर दस हजार तो बाद वाले वेतन का अनुपात ये दिया हुआ है, तो एक बराबर दस हजार तो पांच बराबर कितना हो जाएगा? पचास हजार हो जाएगा। तो शुरुआत वाला वेतन पूछा जाए तो तीस हजार होगा और बाद वाला वेतन पूछा जाए तो पचास हजार होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। हाँ, वर्तमान वेतन पूछ रहा है। इकतालीसवां क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इकतालीसवां क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब।
क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि दो संख्याएं P और Q इस प्रकार हैं कि P के दो परसेंट और Q के दो परसेंट का योग, P के दो परसेंट और Q के दो परसेंट का योग जो है, P के दो परसेंट और Q के दो परसेंट का योग जो है, P के दो परसेंट और Q के छह परसेंट के योग का, P के दो परसेंट और Q के छह परसेंट के योग का क्या दिया हुआ है? दो तिहाई दिया हुआ है, यानी इसका दो तिहाई दिया हुआ है। अब देखना बेटा सॉल्व करना, बाद में पढ़ेंगे आगे। तीन दूनी छह परसेंट पी आ जाएगा, तीन दूनी छह परसेंट क्यू आ जाएगा, दो दूनी चार परसेंट पी आ जाएगा, प्लस छह दूनी बारह परसेंट क्यू आ जाएगा। छह में से चार जाएगा दो परसेंट पी आएगा, और बारह में से छह जाएगा छह परसेंट क्यू आएगा। परसेंट से परसेंट उड़ेगा, P अपॉन Q की वैल्यू क्या आ जाएगी? छह बटे दो आएगी, यानी रेशो तीन रेशो एक आ जाएगा। तो क्वेश्चन ने क्या कहा है? P के दो गुने और Q के पांच गुने के बीच अनुपात क्या होगा? तो P का दो गुना और Q का पांच गुना यानी छह बटे पांच हो जाएगा। P का दो गुना और Q का पांच गुने का रेशो क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे छह अनुपात पांच हो जाएगा। ये क्वेश्चन जो दिल्ली पुलिस 2020 में पूछ लिया गया था, वो क्वेश्चन सीजीएल 2023 में पूछा गया है। तो आप लोग देख सकते हो सीजीएल भी यहां से उठा उठा के क्वेश्चन दे रहा है। जो क्वेश्चन 2020 में पूछ लिया गया था वो क्वेश्चन सीजीएल 2023 में आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन ने कहा है कि एक विद्यालय में गणित, भौतिकी और कंप्यूटर साइंस की सीटें, यानी कि फिजिक्स, यानी कि मैथ, फिजिक्स और कंप्यूटर साइंस की सीटें जो हैं वो सात आठ नौ के अनुपात में है। तो बेटा सॉल्व करने के लिए एक एक जीरो बढ़ा लो, कोई दिक्कत नहीं है। इन सीटों में क्रमशः साठ परसेंट, पचास परसेंट और सत्तर परसेंट की वृद्धि किए जाने का प्रस्ताव है। तो बढ़ाई गई सीटों का अनुपात क्या होगा वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है, ठीक है, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है मेरे दोस्त। क्वेश्चन को थोड़ा सा ऊपर करो, लो थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं, अब नहीं होगी, ठीक है। उसने पूछा है what will be the ratio of increase seat, increase seat का रेशो क्या होगा। तो एक बात मुझे बताइए, इसकी कितनी बढ़ी है? साठ परसेंट बढ़ी है, यानी कितनी बढ़ी होंगी? बयालीस बढ़ी होंगी। सत्तर का साठ परसेंट निकालोगे बयालीस, इसकी पचास परसेंट बढ़ी है यानी आधी चालीस बढ़ गई होंगी। अगर इसकी बात निकालो सत्तर परसेंट बढ़ी है तो इसकी तिरसठ बढ़ गई होंगी, ठीक है भाई। उसने पूछा है बढ़ाई गई सीटों का अनुपात क्या होगा। तो मेरे दोस्त बढ़ाई गई सीटें हैं तो ये बढ़ के कितनी हो जाएंगी? एक सौ बारह, ये बढ़ के एक सौ बीस और ये बढ़ के एक सौ तिरपन।
तो इन तीनों का रेशो कितना आ जाएगा? 112, 120, 153, 112, 120, 153, option number B. Option number B इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43, क्वेश्चन नंबर 43 आप लोगों के सामने है दोस्तों, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है दोस्त क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है, क्वेश्चन कहना चाह रहा है मेरे दोस्त, गेहूं और चावल के बाजार मूल्यों का अनुपात, मूल्य का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है कितना? तो आप कहेंगे 3 और 8। मूल्य का अनुपात कितना दिया है? 3 और 8 दिया हुआ है। अब आप देखिए, थोड़ा सा ध्यान से समझिए, एक परिवार द्वारा उनकी खपत की मात्राओं का अनुपात, यानी कि मात्राओं का Ratio आप लोगों को दिया हुआ है कितना? 16 और 3 आप लोगों को दिया हुआ है। क्वेश्चन ने कहा है गेहूं और चावल के लिए किया जाने वाला खर्च का अनुपात क्या होगा, वो आप लोगों से खर्च का अनुपात आपसे पूछना चाह रहा है। अगर मूल्य की बात करूं तो 3 रुपए किलो चावल मैंने मान लिया, तो 16 किलो चावल कितने का आएगा? 48 रुपए तो यहां खर्च हो गए होंगे। 8 रुपए किलो दाल मान ली तो 3 किलो दाल 24 रुपए यहां खर्च हो गए होंगे। तो दोनों के खर्चे का Ratio क्या आ जाएगा? 24 दूनी 48, 24 एकम 24। तो खर्चे का अनुपात जो होगा वो कितना हो जाएगा? आप लोग कहेंगे 2 1 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44। ऐसा क्वेश्चन आज ही करा के आया हूं भाई, ऐसे क्वेश्चन का जिक्र मत कर देना, ऐसे क्वेश्चन का जिक्र मत कर देना, ऐसे क्वेश्चन आज ही करा के आया हूं। या तो मेथड से कर लो, तीनों को जोड़ दो, फिर एबीसी की वैल्यू निकाल दो, या फिर क्या कर दो, ऑप्शन से भगे हुए चले जाओ। ए की वैल्यू 6 मान लो, 6 छंग 36 होगा, प्लस बी की वैल्यू 3, 3 तिया 9 होगा, 36 और 9 45 होते हैं। क्या कटपिट करके कभी 34 आ सकता है? बिल्कुल नहीं आ सकता, जवाब ए नहीं होगा। कटपिट करके क्या कभी 34 आ सकता है? 45 को किसी तरीके से काट के 34 आवा सकते हो तो आप कहेंगे कभी भी नहीं आएगा। आगे आ जाओ, ए की वैल्यू को 3 मान लो, 3 का स्क्वायर 9 होगा, बी की वैल्यू को 5 मान लो, 5 का स्क्वायर 25 होगा, 25 और 9 34 हो जाएगा। पहली वैल्यू सेटिस्फाई हो चुकी है। अगली वाली वैल्यू देखो, बी की वैल्यू को 5, 5 पंजे 25 होगा और सी की वैल्यू को 36, 25 और 36 कितना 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 61 हो जाएगा। यहां भी 61 है, ये भी वैल्यू सेटिस्फाई हो गई। सी की वैल्यू को 6 मान लो, 6 का 36 हो जाएगा, ए को 3, 3 का 9 45 हो चुकी है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जब भी आपसे एबीसी का रेशो पूछा जाए तो मेरे दोस्त दो मेथड है, या तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को जोड़ दीजिए और वहां से वैल्यू निकाल लीजिए, या फिर आप लोग क्या है बाई ऑप्शन जा सकते हैं जो ज्यादा आसान रहेगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। नहीं बेटा, हाँ जो ऊपर करना, हाँ ये कौन है? I am Deepanshu. ये जो डाउट आपने पूछा है बिल्कुल सही डाउट पूछा है, मैं भी वहीं कंफ्यूज थोड़ा सा हुआ था। मैंने बताया था कि जब भी हमको नई आय निकालनी है तो पुरानी आय निकाल के उसमें जितनी वृद्धि हुई है उतनी जोड़नी होती है, लेकिन ये वो क्वेश्चन में होता है जहां हमें इनकम का रेशो दिया हुआ हो और घटाने बढ़ाने के बाद मतलब एक्सपेंडिचर वाला रेशो आप लोगों को दिया हो, इनकम और एक्सपेंडिचर का रेशो दिया होता है तब वहां इस चीज को करते हैं। यहां देखोगे उसने पुरानी आय का रेशो दिया है और बढ़ाने के बाद का रेशो आपको दिया हुआ है, तो आपको उसी रेशो के हिसाब से निकालना होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 45 देखना भाई, क्या एबीसी का मान पूछ रहा है? एबीसी का मान पूछ रहा है तो बाई ऑप्शन भगे चले जाना। एबीसी का मान पूछ रहा है बेटा, इसको मैंने मेथड से भी करा रखा है, आज की क्लास का ही क्वेश्चन देना, इसको मेथड से भी करा रखा है। तीनों को जोड़िए, पांच और एक छह, एक सौ सत्तर आएगा, एक सौ चालीस आएगा, उसका आधा कर देंगे सत्तर आएगा, सत्तर में से चौंतीस जाएगा छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल छह, तो सी की वैल्यू छह आ जाएगी, सी की वैल्यू छह इसमें है। सत्तर में से इकसठ जाएगा नौ आएगा, नौ का वर्गमूल तीन आएगा, तो ए की वैल्यू तीन आ जाएगी, वो इसमें है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऐसा ही क्वेश्चन मैंने आज कराया है। ठीक है, बताइए ऑप्शन रखिए, चौदह और तेरह सत्ताईस, सत्ताईस में से नौ गया अट्ठारह, सत्ताईस में से नौ गया अट्ठारह, चौदह और तेरह सत्ताईस, सत्ताईस में से नौ गया अट्ठारह, अट्ठारह आ गया। आगे बढ़ो, बी प्लस सी, तेरह और नौ बाईस, बाईस में से चौदह गया तो बाईस में से चौदह गया तो आठ बचेगा। ठीक है, आगे बढ़ो, ए प्लस सी, चौदह और तेरह सत्ताईस, सत्ताईस में से नौ घटा दो, सर चौदह और नौ तेईस, ये दस आ जाएगा। क्या कट के दो नाम अठारह, दो चौक आठ, नौ चार पांच आएगा, लाना चार पांच नौ है, तो ये तो जवाब नहीं होगा। आगे आइए, ए प्लस बी करिए, चौदह और नौ तेईस, तेईस में से तेरह गया दस बचा। ठीक है, दस को काट के कभी भी चार नहीं आ सकता है, ये भी जवाब नहीं होगा, ये भी जवाब नहीं होगा। ए प्लस बी, तेरह और चौदह को जोड़िए सत्ताईस, सत्ताईस में से नौ गया अट्ठारह, अट्ठारह को काट के कभी भी चार नहीं आ सकता है क्योंकि चार से कटता ही नहीं है। यहां देखिए ए प्लस बी, तेरह और नौ बीस, तेरह और नौ बाईस, और बाईस में से चौदह गया आठ बचेगा, और आठ जो है कट के चार आ सकता है, दो से काटेंगे तो जवाब डी ही हो जाएगा।
जवाब जो है वो क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। एक बार वेरीफाई करा देता हूं आप लोगों को। पहले तो आप लोगों को पता चल चुका होगा कि मैंने डी बताया क्यों है, है ना, लेकिन अगर नहीं पता चला है, देखिए थोड़ा सा ध्यान से, ए प्लस बी दोनों को जोड़िए, तेरह और नौ बाईस, बाईस में से चौदह गया तो कितना बचा? आठ बचा। आगे बढ़िए, बी प्लस सी चौदह और नौ तेईस, तेईस में से तेरह गया तो दस बचा। ए प्लस सी तेरह और चौदह सत्ताईस में से नौ गया तो अट्ठारह। तो क्या बेटा Ratio जो आएगा वो चार पांच नौ आ जाएगा, यही आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए भाई, चला क्यों ना रखा ये। क्वेश्चन नंबर छियालीस, और मेरे ख्याल से ये आखिरी क्वेश्चन होगा आज का, आज का नहीं, Ratio का आखिरी क्वेश्चन होगा। हाँ, Ratio का आखिरी क्वेश्चन है, इसके बाद जो शुरू होगा वो Partnership चालू होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर छियालीस आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। यहां से देखेंगे मेरे दोस्त, m plus N और m minus N। मैंने आपको कंपोनेंडो और डिविडेंडो बताया होगा। मैंने कहा होगा जब भी ऊपर जैसा न्यूमरेटर है वैसा ही डिनोमिनेटर है, केवल साइन का फर्क है, तो आप सीएनडी लगा देना। सीएनडी कैसे करते हैं? सीएनडी ऊपर वाली संख्याओं में से नीचे वाली संख्या घटा दे हैं। M plus N में से m जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, n और n 2n हो जाएगा। ठीक है, ऊपर वाली संख्या में नीचे वाली संख्या जोड़ते हैं तो ये 2m हो जाएगा। ऊपर वाली संख्या में देखो सबसे पहले जोड़ना होता है, जोड़ लो या घटा लो, जोड़ेंगे तो क्या आएगा, n n cut जाएगा, ऊपर 2m आएगा। जब ऊपर वाली में से नीचे वाली घटाओगे तो 2n आएगा। सात में पांच जोड़ोगे तो बारह आएगा, सात में से पांच जोड़ोगे तो दो घटाओगे दो आएगा, यानी Ratio क्या आ जाएगा, छह एक आ जाएगा, आ जाएगा। क्या ये m की वैल्यू छह है और n की वैल्यू एक है, बस पुट कर दो। M की वैल्यू छह, छह का क्यूब दो सौ सोलह प्लस एक, दो सौ सोलह माइनस एक, तो दो सौ सत्रह बटे दो सौ पंद्रह आ जाएगा। दो सौ सत्रह बटे दो सौ पंद्रह इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आ गई है? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल आ गई है। अब दोस्त मैं आपको लेके चल रहा हूं किस तरफ लेके चल रहा हूं दोस्त, Partnership की तरफ। ये रहा Partnership। तो सबसे पहले Partnership आपने क्लास में नहीं पढ़ा है, सबसे पहले क्लास में आपने Partnership नहीं पढ़ा है, लेकिन पढ़ाने लायक जैसा इसमें कुछ है भी नहीं, है भी नहीं। ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनिएगा। <laughs> चलो आज के लिए इतना ही। वैसे तो कुछ था नहीं ऐसे क्वेश्चन में, बड़े आसान आसान से क्वेश्चन थे। आज जो आपके कितने क्वेश्चन थे टोटल मैं आपको बता दूं, छियालीस क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। अट्ठावन क्वेश्चन तक तो आपका, यानी बारह क्वेश्चन तो थे आपके किसके, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में भी पूछा है आप लोगों के, किसके थे, Partnership के थे। और फिर आगे सड़सठ क्वेश्चन तक आपके सारे थे, यानी कि आपके कुल मिला के बीस क्वेश्चन बचे हैं, कुल मिला के बीस क्वेश्चन बचे हैं। ठीक है, ठीक है भाई, चलिए फिर आज के लिए इतना ही। <laughs> चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। कल का जो टॉपिक होगा वो परसेंटेज नहीं होगा, कल का जो टॉपिक होगा वो परसेंटेज नहीं होगा। हमने ये चीज़ दो बार रिपीट कर दी थी, ये चीज़ दो बार रिपीट कर दी थी मेरे दोस्त। तो कल का जो टॉपिक रहने वाला है इसकी जगह जो है, कल का टॉपिक क्या रहने वाला है, कल का जो टॉपिक रहने वाला है वो एच सी एफ एल सी एम के चौदह क्वेश्चन रहने वाले हैं, एच सी एफ एल सी एम के चौदह क्वेश्चन। और कल क्या छोड़ दिया था, पाइप एंड सिस्टर्न छोड़ दिया था, पाइप एंड सिस्टर्न छोड़ दिया था, इसके बीस क्वेश्चन हैं। और Partnership के बारह क्वेश्चन हैं, Partnership के बारह क्वेश्चन हैं और एज के बेटा दस क्वेश्चन है। बारह और दस बाईस, बाईस और बीस चवालीस, चवालीस और चौदह, लगभग लगभग पचास क्वेश्चन का निपटारा कल करेंगे। कल जो होगा वो मिक्स पार्ट होगा, है ना। तो जुड़ना मत भूलना, तीस तारीख में कल शाम छः चार बजे एक मिक्स पार्ट कराऊंगा, बड़ा मजा आने वाला है। कल के पार्ट में बड़ा शानदार मजा आने वाला है, बहुत सारी चीजें क्लियर करके जाऊंगा। भैया फेस को तो साफ कर दो, है ना। ठीक है जी, चलिए फिर परसों कराएंगे परसेंटेज, हो जाएगा पूरा। ये सीक्वेंस जो दिया है इसी को ही फॉलो हम लोग करने वाले हैं। फिर मैंने दो दो चैप्टर कहीं भी नहीं रखे हैं। यहाँ सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट अलग रखा है, मेंसुरेशन टू डी थ्री डी अलग रखा है, सिंप्लीफिकेशन बिल्कुल अलग रखा है, सिंप्लीफिकेशन बाद में चला जाएगा, एवरेज मिक्सचर एंड डेलीगेशन ऊपर आ जाएगा, टाइम एंड डिस्टेंस यहाँ आ जाएगा, सिंप्लीफिकेशन सबसे लास्ट में पहुंच जाएगा। ठीक है भाई, चलिए फिर आज के लिए इतना ही। और देखो मैं ऐसा मानता हूं, मैं ऐसा मानता हूं क्योंकि बैच में अभी मैं मेंसुरेशन करा रहा हूं और टाइम एंड डिस्टेंस कराऊंगा तो मुझे नहीं लगता इसके रिवीजन की आपको आवश्यकता पड़ेगी, इसके रिवीजन की आवश्यकता पड़ेगी क्योंकि ये अभी करंट का टॉपिक परसों से स्टार्ट होगा, तो ये तो बिल्कुल करंट का टॉपिक चल रहा है, तो इसे तो हम करने वाले हैं ही नहीं। ठीक है, सरलीकरण भी अभी नहीं हुआ है तो इसका भी मैं इसकी देख लेंगे, एक वीडियो ले आएंगे। ठीक है, तो एक दिन का झोल है बस, मुझे छह तारीख तक ये खत्म करना है, छह तारीख तक ये मुझे सब कुछ खत्म करना है, छह तारीख तक।
ठीक है, और देखते हैं कल क्या करते हैं। मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। Okay, tata, bye bye. अब तो लाइक कर जाना क्लास, अब तो पूरा पढ़ चुके हो, है ना। मिलेंगे कल दोस्त, धन्यवाद। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, मन लगा के पढ़ते रहो, दिक्कत नहीं आएगी। मैथ में तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। हर एक टीचर आपके साथ मेहनत कर रहे हैं, चाहे वो कंप्यूटर की क्लास हो, चाहे वो रीजनिंग की क्लास हो, चाहे वो मैथ की क्लास हो। और जीएस में नवीन सर का प्रैक्टिस सेट चल ही रहा है, तो उसमें भी आपको कुछ सोचने की आवश्यकता है ही नहीं, बस मन लगा के दोस्त पढ़ाई करिए, ठीक है। मिलते हैं कल, ओके, टाटा, बाय बाय।